Hi guys and welcome back to the current affairs of seventh of January 2023। तो गाइस आज है तारीख 7 जनवरी 2023 और है सैटरडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनेंगे उन सभी करंट अफेयर्स को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं पर्टिकुलर वीडियो को। आगे आते हैं। देखो इस वीडियो के अंदर हम मेजरली Indian express के ऊपर तो फोकस करेंगे ही करेंगे, उसके साथ साथ पीआईबी और डाउन टू अर्थ जैसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स के ऊपर भी जोर देने वाले हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत रेलिवेंट है। एक बात ध्यान से सुनना, वीडियो का अगर आपने अंत मिस कर दिया है तो वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आपने यहाँ पर छोड़ दिया है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपको टेस्ट सीरीज दी जाएगी, यानी पूरा वीडियो को अच्छे से सुनो। लास्ट में आपको प्रीलिम्स रैपिड फायर का टेस्ट दिया जाएगा, उस टेस्ट को अटेम्प्ट करना और आपका कितना स्कोर आया है। आगे आते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन को। आज का पहला आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का पहला आर्टिकल बेसिकली एक एडिटोरियल है। Indian express के एक्सप्लेन सेक्शन पर यह आर्टिकल पब्लिश हुआ है। यहां पर हम लोग ये आर्टिकल पिछले कुछ दिनों से लगातार चर्चा में बना पड़ा है। क्या बात की जा रही है? सरकार के विरोध में जैन कम्युनिटी उतर चुकी है सड़कों पर। हमारे देश में कई सारी जगह पर जैन समुदाय ने बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट किया है। वो प्रोटेस्ट के पीछे का रीज़न क्या है मैं आपको समझाऊंगा। वो जो प्रोटेस्ट है ना, वो जो विरोध हो रहा है, वो झारखंड और गुजरात से लिंक हुआ हुआ है। तो यहाँ पर क्या बड़ी बड़ी कंट्रोवर्सीज हुई हैं उसको मैं आपको समझाऊंगा। तो ये जो एडिटोरियल बहुत लंबा चौड़ा आर्टिकल लिखा गया था, अलग अलग यहाँ पे राइटर्स ने मिलकर इस आर्टिकल को लिखा है। तो मैं आपको सिंपल से शब्दों में समझाने की कोशिश करूंगा। ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि एग्जामिनेशन में हर साल पूछा जाता है। मैं आपको थोड़ा सा जैनिज्म के बारे में भी यहाँ पर बताऊंगा, ठीक है। आप देख पाओगे ये न्यू दिल्ली का पिक्चर है जहां पर लगातार ये प्रोटेस्ट किया जा रहा है जैन कम्युनिटी के थ्रू। आगे समझते हैं हुआ क्या। जैन कम्युनिटी के जो भी मेंबर्स हैं वो पिछले कुछ समय पर, या आप देख पाओगे लगभग पिछले दो सप्ताह से ये चल रहा है, लगातार देश भर में अलग अलग जगह पर विरोध चल रहा है, प्रोटेस्ट चल रहा है। प्रोटेस्ट चल रहा है दो जगह को लेकर, एक जगह झारखंड के अंदर में है और एक जगह गुजरात के अंदर में है। झारखंड में जो जगह है उसको हम लोग बोलते हैं सम्मेद शिखर, और गुजरात में जो जगह है वो है बेसिकली शत्रुंजया हिल। ये दोनों ही जगह जैन कम्युनिटी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत पवित्र जगह मानी जाती हैं। अभी इन दोनों जगह पर हुआ क्या है मैं आपको आगे थोड़ा सा बताऊंगा, लेकिन इससे पहले इन दोनों जगह के बारे में थोड़ा डिटेल से देख लेते हैं। पहले हम बात करेंगे सम्मेद शिखर जी के बारे में। सम्मेद शिखर जी कहाँ पर स्थित है? परसनाथ जो हिल्स हैं, परसनाथ की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर स्थित है। इस प्रकार से आपको सम्मेद शिखर जी जैन टेम्पल ये देखने को मिल जाता है परसनाथ पहाड़ी के ऊपर। ये बेसिकली कहाँ पर जगह स्थित है? ये झारखंड के अंदर आपको स्थित देखने को मिलेगा। आप देखोगे कई सारे न्यूज़ आर्टिकल्स यहाँ पर पब्लिश हुए हुए हैं। सम्मेद शिखर नहीं बनेगा पर्यटन स्थल, विवाद के बाद केंद्र सरकार का बड़ा फैसला। इस प्रकार से कई सारे जो न्यूज़ आर्टिकल्स हैं वो आपको यहाँ पर पब्लिश होते हुए नजर आएंगे। मैं आपको समझाऊंगा पूरा मैटर क्या है। यहाँ पे आपको झारखंड का मैप दिखेगा, तो झारखंड के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पे नजर आ रहे होंगे। यहाँ पर आपको धनबाद नजर आएगा, तो धनबाद के जस्ट ऊपर आपको यहाँ पर गिरिडीह नजर आ रहा होगा। तो ये जो गिरिडीह है यहीं पर आपको ये बेसिकली परसनाथ हिल्स देखने को मिलती हैं, और यहीं पर गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही यहाँ पर जो पहाड़ियाँ हैं परसनाथ वाली, यहीं पर आपको ये सम्मेद शिखर जी देखने को मिलेगा, सम्मेद शिखर जी जैन टेम्पल नजर आएगा।
तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टेंपल है, बहुत इंपॉर्टेंट जगह है हमारी जैन कम्युनिटी के लिए, ये बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। जो दूसरी जगह है उस पर मैं अभी थोड़ी देर में आऊँगा, ठीक है। तो जो परसनाथ है ये बेसिकली पूरे झारखंड के अंदर में एक हाईएस्ट माउंटेन आपको देखने को मिलेगा। एक सबसे पवित्र जगह मानी जाती है जैनिज़्म के लिए, खासकर यहाँ पर जो बहुत सारे जो जैन के लोग हैं जैनिज़्म को फॉलो कर रहे हैं वो सब यहाँ पर घूमने जाते हैं हर साल। आप देखोगे जैनिज़्म के अंदर दो सेक्ट्स आते हैं, यानी कि जैनिज़्म के अंदर दो अलग अलग यहाँ पे ग्रुप्स आपको देखने को मिलेंगे, दिगंबराज और श्वेतांबराज, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों के लिए ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेस ये माना जाता है। तो शिखरजी टेम्पल के बारे में आपने समझ लिया कहाँ पर है, परसनाथ टेम्पल में आपसे, सॉरी परसनाथ माउंटेन पर है, आपसे पूछा जा सकता है कौन सा स्टेट में है, झारखंड के अंदर में है, ये भी बात ध्यान रखना। अच्छा, ये टेम्पल इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? माना यह जाता है कि देखो जो जैन होते हैं ना, जैनिज्म में आपको 24 जैन तीर्थंकार्स देखने को मिलेंगे। जो तीर्थंकार्स हैं मतलब ये बेसिकली वो लोग हैं बहुत ज़्यादा यहाँ पर जिनमें बिलीव करती है जैन कम्युनिटी। इन 24 तीर्थंकार्स ने मोक्ष की प्राप्ति करी थी, यानी कि साल्वेशन को यहाँ पर अचीव किया था, ठीक है ना। आ, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, इन 24 तीर्थंकार्स में से जो 20 तीर्थंकार्स हैं वो यहीं पर इसी वाले टेम्पल पर उन्होंने यहाँ पर मोक्ष की प्राप्ति करी है, उन्होंने यहाँ पर ही सेल्वेशन को अचीव किया है। तो 24 में से 20 तीर्थंकार्स ने इसी वाले टेम्पल पर मोक्ष की प्राप्ति करी है। इस वजह से यहाँ पर ये टेम्पल जैनिज्म के अंदर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बात आपको समझ में आ गई, ठीक है ना, बात क्लियर हो गई। तो सम्मेद शिखर जी का इंपॉर्टेंस क्या है, इंपॉर्टेंस मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पर 24 में से 20 तीर्थंकार ने जो सैल्वेशन है, जो मोक्ष है, उसको यहाँ पर अचीव किया था। हर साल हज़ारों जो जैन्स है वो यहाँ पर जाते हैं। 27 किलोमीटर की यहाँ पे लंबी पहाड़ी है, उसको चढ़कर जाना पड़ता है ताकि यहाँ पर जो सैल्वेशन श्राइन्स बनाए गए हैं 20 तीर्थंकार्स के, उनको घूमा जा सके, है ना, उनको देखा जा सके। तो यहाँ पर आपको ये 24 तीर्थंकार्स की पूरी लिस्ट देखने को मिल जाएगी। तो जैन में, जैनिज्म में जो पहले तीर्थंकार थे वो थे लॉर्ड ऋषभ, ठीक है ना, यहाँ पर आप देख पाओगे। तो ये चीज़ यहाँ पर आपने ध्यान में रखनी है। आगे आते हैं। नाउ ये जो रीजन है मैंने आपको इसके बारे में पूरी तरह से सारी बातें बता दी हैं। फिर जो दूसरी जगह है जिसको लेकर प्रोटेस्ट चल रहा है वो है शेत्रुंजया हिल्स, ठीक है ना। तो शेत्रुंजया भी बोलते हैं, शेत्रुंजया हिल्स के नाम से भी ये जाना जाता है। तो यहाँ पर आप देखोगे ये भी एक बहुत पवित्र जगह मानी जाती है, बहुत पवित्र टेम्पल माना जाता है जैन कम्युनिटी के लिए, ठीक है ना। ये कहाँ पर स्थित है? ये शत्रुंजया हिल्स के ऊपर, इन पहाड़ियों के ऊपर स्थित है। अब ये पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं? ये गुजरात के अंदर हैं, खासकर जो भावनगर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर ये पहाड़ियाँ देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा पवित्र जगह मानी जाती है। यहाँ पर आपको कई सारे टेम्पल्स, छोटे छोटे टेम्पल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इस प्रकार से ये जगह देखने को मिलती है, ठीक है ना। तो ये जो शत्रुंजया हिल्स है ना, इस पहाड़ी के ऊपर इस प्रकार से कई सारे आपको ये टेम्पल्स देखने को मिलेंगे। ये सारे के सारे आपको जैन टेम्पल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। बात क्लियर हो गई। आगे आते हैं। फिर उसके बाद में यहाँ पर बताया यह जाता है, अब ये जगह क्यों इंपॉर्टेंट है इतनी? तो ये जगह इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर हंड्रेड्स ऑफ श्राइन्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि यहाँ पर बनाए गए हैं। जब जो यहाँ पर पहले तीर्थंकार थे जैनिज्म के, वो यहाँ पर ऋषभ हैं। तो जो पहले तीर्थंकार थे, the first Tirthankara of Jainism, इन्होंने यहाँ पर अपनी जो टीचिंग्स वगैरह हैं वो यहाँ पर दी थी इस टेम्पल के ऊपर में, ठीक है ना। तो इस वजह से भी ये जो जगह है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती है, ये आपने ध्यान में रखना है।
फिर कुछ और टेम्पल्स देखने को मिलेंगे। पालीताना टेम्पल्स भी आपको इसी वाली पहाड़ी के ऊपर देखने को मिलता है, जिसको आज से 900 साल पहले बनाया गया था, ऐसा भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। बात क्लियर हो गई। तो ये दो जगह की तो आपने अच्छे से पढ़ ली हैं। अब मैं आपको समझाता हूँ कि आखिरकार मैटर क्या है, क्यों आखिरकार जैन कम्युनिटी इन दोनों जगह को लेकर प्रोटेस्ट कर रही है। होता यहाँ पर यह है कि साल 2019 की बात है। साल 2019 में फरवरी के महीने में झारखंड की सरकार ने, अब झारखंड में आपको पता है कौन सा टेंपल देखने को मिलता है, सम्मेद शिखर जी वाला टेंपल देखने को मिलता है। तो 2019 में फरवरी के महीने में झारखंड की सरकार ने क्या किया कि वो जो गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट है ना, इसको basically as a tourist spot यहाँ पे नोटिफाई कर दिया, यानी कि एज अ टूरिज्म के स्पॉट की तरह देखा जा रहा है, लोग वहाँ पर घूमने फिरने जा सकते हैं, इस प्रकार की बात यहाँ पर 2019 में की गई। फिर अगस्त 2019 तक क्या कर दिया, जो वहाँ की सॉरी हमारी जो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है ना, इन्होंने क्या किया, इस पहाड़ी को, जिस पहाड़ी पर, यानी जो परसनाथ पहाड़ी है ना, जिस पहाड़ी पर सम्मेद शिखर जी टेम्पल है, इस पहाड़ी को एक इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया। यानी कि एक इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर करने के साथ साथ में बोला गया कि ये जो एरिया है ना, ये जो पहाड़ी है, ये बेसिकली एक तरीके से यहाँ पर पोटेंशियल है इको टूरिज्म का, यानी काफ़ी सारे जो लोग हैं वहाँ पर घूमने जा सकते हैं, घूमने फिरने के लिए जा सकते हैं, तो टूरिज्म के लिए उसको ओपन किया जा रहा था। तो ये चीज़ें यहाँ पर जैन कम्युनिटी के मेंबर्स को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई हैं, इसी वजह से यहाँ पर प्रोटेस्ट किया जा रहा है। हालांकि ये चीज़ 2019 में डिक्लेयर कर दी थी, लेकिन इसके बारे में जैन कम्युनिटी को अभी तक पता नहीं था। तो पहली चीज़ तो यहाँ पर यही है इन जैन कम्युनिटी के गुस्सा होने के पीछे की, क्योंकि यहाँ पर जो डिसीजन है ना, इस पूरे साइट को एक टूरिस्ट स्पॉट में बदलने के लिए, ये जो डिसीजन है ये सरकार ने खुद से ले लिया है, यहाँ पर किसी के साथ में कोई कंसल्टेशन, कोई बातचीत नहीं हुई है। दूसरा यहाँ पर इनका कहना यह है कि हम इसलिए भी अपोज कर रहे हैं क्योंकि कहीं ना फिर आप देखो ये हमारी पवित्र जगह है और आप इसको यहाँ पर टूरिस्ट के लिए ओपन कर रहे हो तो कोई फन वगैरह के लिए हम इसको ओपन करना नहीं चाहते हैं। साथ ही साथ में यहाँ पर जब टूरिस्ट के लिए ओपन किया जाएगा तो अलग अलग एक्टिविटीज़ होंगी, वहाँ पर मीट भी बिकेगा, अल्कोहल भी बिकेगा, तो ये कहीं ना कहीं हमारे रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट करेगा, ये बात इनका कहना है। साथ ही साथ में उन्होंने बोला कि आप यहाँ पर इस हिल को एक इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर रहे हो, तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी। ये बेसिकली वहाँ पर जो लोकल एम्प्लॉयमेंट है, यानी कि लोगों को रोजगार देगी और लोग वहाँ पर पोल्ट्री फार्म्स खोलेंगे, यानी कि जो चिकन वगैरह है और साथ में मुर्गे वगैरह वो पाले जाएंगे, जो कि यहाँ पर जैन कम्युनिटी बिल्कुल नहीं चाहती है कि उनके पवित्र जगह पर ये सारी चीज़ें की जाएँ, उसके आसपास भी ये सारी चीज़ें की जाएँ। इस वजह से यहाँ पे लगातार जो प्रोटेस्ट है वो जारी है। I hope आपको ये बात समझ में आ गई। ये तो मैंने आपको झारखंड वाली जो सम्मेद शिखर जी है उसकी कहानी बताई कि वहाँ पे जो जगह है उसको लेकर जो प्रोटेस्ट है वो क्यों चल रहा है। दूसरा प्रोटेस्ट यहाँ पे गुजरात वाला जो टेम्पल है उसको लेकर चल रहा है। गुजरात के अंदर में यहाँ पर क्या हुआ है, गुजरात के अंदर में जो शेत्रुंजया हिल्स पर आपको वो टेम्पल्स देखने को मिलते हैं ना, वहाँ पर मैंने आपको बताया कि जैनिज्म के अंदर जो पहले यहाँ पर तीर्थंकार थे ऋषभ, ठीक है ना, उन्होंने यहाँ पर अपने सरमन्स दिए थे, अपनी टीचिंग्स दी थी। और दूसरी बात यहाँ पे बोली जाती है कि जो उनके पैर होते हैं ना, ठीक है ना, आपने देखा होगा अलग अलग जगह पर पैर बनाए जाते हैं, तो उनके जो पैर हैं वो जो स्टेप्स वगैरह है वो वहाँ पर बनाए गए हैं, उनके स्टेप्स वगैरह बनाए गए। तो जब उनके स्टेप्स बनाए गए ना, तो होता क्या है कि रिसेंटली उनके स्टेप्स तोड़ दिए गए वहाँ पर, वो वेंडलाइज कर दिए गए, वो उनको तोड़ दिया गया है। तो बेसिकली सीसीटीवी फुटेज के अंदर पता चलता है एक इंसान वहाँ पर चोरी करने गया था उसने कुछ से उसे कुछ मिला नहीं तो उसने यहाँ पर वो जो स्टेप्स है वो तोड़ दिए। लेकिन जैन कम्युनिटी यहाँ पर डिमांड करती है कि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। पहली बात तो यहाँ पर वो इंसान नहीं मिला तो उसने फुट स्टेप्स क्यों तोड़े? सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि उसने फुट स्टेप्स क्यों तोड़ा? कहीं ना कहीं यहाँ पर कोई और मामला देखने को मिलता है, तो इस वजह से इस पर्टिकुलर मामले में थोड़ा और ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए और ज़्यादा डीपली इन्वेस्टिगेशन किया जाए कि आखिरकार मामला क्या था, उसने ये फुट स्टेप आखिरकार क्यों तोड़े हैं। तो ये दो पर्टिकुलर मैटर हैं जिसके चक्कर में जो जैन कम्युनिटी है वो आज के समय पर प्रोटेस्ट कर रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको दो लोकेशंस ही ध्यान रखनी है जो कि मैंने आपको बताई थी। सबसे इंपॉर्टेंट एक तो शत्रुंजय हिल्स जो कि आपको गुजरात में देखने को मिलती हैं, गुजरात के भावनगर डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पर इस प्रकार से आपको अलग अलग श्राइन्स देखने को मिलते हैं, ये मैंने आपको बताया। उसके बाद जो दूसरी जगह ध्यान रखनी है वो सम्मेद शिखरजी जैन टेम्पल, ये आपको झारखंड के अंदर जो परसनाथ पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर देखने को मिलती हैं, ठीक है ना। ये परसनाथ जो पहाड़ियाँ हैं ना यहाँ के ऊपर देखने को मिलती हैं। दोनों लोकेशंस ध्यान रखना। और रीज़न क्या था, पूरा कॉन्टेक्स्ट क्या था, वो मैंने आपको थोड़ा सा आसान शब्दों में समझाने की कोशिश की है, ठीक है। आगे आते हैं, आप थोड़ा सा जैनिज्म के बारे में और बातें पढ़ लेते हैं, थोड़ा ये रेलिवेंट हो जाता है। देखो जो जैनिज्म है ना वो बेसिकली यहाँ पर सिक्स सेंचुरी बीसी के अंदर में आता है, जब लॉर्ड महावीरा यहाँ पर इस रिलीजन के बारे में और ज़्यादा प्रसार करते हैं, आगे यहाँ पर बढ़ाते हैं। और आप देखोगे जैनिज्म के अंदर में लगभग 24 ग्रेट टीचर्स हैं जिनके बारे में मैंने आपको बताया। 24 जो तीर्थंकार्स हैं जिनको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं, तीर्थंकार्स वो हैं जिन्होंने यहाँ पर नॉलेज यानी जो मोक्ष है उसकी प्राप्ति करी है मेडिटेशन करने के बाद में। और जो पहले तीर्थंकार थे वो थे ऋषभनाथ, ये भी मैंने आपको बता दिया है। जो यहाँ पर जो वर्ड जैन है ना ये कहाँ से आया है? जीना से आया है, मीन्स कॉन्क्वेरर, कॉन्क्वेरर से यहाँ पर ये वर्ड मिलकर बना है। नाउ जो तीर्थंकार है ना ये बेसिकली यहाँ पर एक संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब होता है फॉर्ड मेकर, ठीक है। फिर उसके बाद में जैनिज्म में आपको पांच महाव्रतास देखने को मिलेंगे। अब वो महाव्रतास क्या हैं आपको देखने को मिलेगा जैनिज्म के अंदर पांच इंपॉर्टेंट चीज़ें। एक अहिंसा यानी नॉन वायलेंस के रास्ते पर चलना, दूसरा सत्य यानी कि ट्रुथ के ऊपर चलना, तीसरा असत्य और आचार्य, अस्तेय और आचार्य, असत अस्तेय आचार्य यानी कि नॉन स्टीलिंग, तीसरा यहाँ पर अपरिग्रह, अपरिग्रह यानी कि नॉन अटैचमेंट, किसी के साथ में अटैचमेंट नहीं करना। फिर उसके बाद में ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य मतलब सेलिबेसी। ये पांच चीज़ें यहाँ पर आप कह सकते हो इंपॉर्टेंट है जैनिज्म के अंदर में, ये बात आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद में जैनिज्म के अंदर में तीन इंपॉर्टेंट ज्वेल्स आते हैं। आपसे पूछा जाए जो जैनिज्म के अंदर त्रिरत्ना है वो क्या है, तो त्रिरत्ना में ध्यान रखना है, जो जैनिज्म में त्रिरत्ना है वो है पहली बात सम्यक दर्शन यानी कि राइट फेथ, फिर है सम्यक ज्ञान यानी राइट नॉलेज, और तीसरा है सम्यक चरित्र यानी कि राइट कंडक्ट। ये यहाँ पर तीन रत्ना कहलाए जाते हैं जैनिज्म के अंदर में। बाकी मैंने आपको बताया जैनिज्म के अंदर जो टॉप पाँच टीचिंग्स हैं जो मैंने आपको बताई थी, non violence, truth, non stealing, non attachment, celibacy जो मैंने आपको पढ़ाया ना अभी, तो इसमें से जो सेलिबेसी है ब्रह्मचर्य ये ऐड किया गया था महावीरा के थ्रू, ये अभी आपने ध्यान में रखना है। जैनिज्म के बारे में आपने काफ़ी कुछ जान लिया। फिर बाद में यहाँ पर जैनिज्म को दो अलग अलग सेक्शंस में डिवाइड कर दिया जाता है, एक आ जाता है श्वेतांबरास है ना, और फिर दूसरा आ जाते हैं दिगंबरास, ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है। बात क्लियर हो गई, चलो आगे आते हैं। ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो कि आपसे एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं।
अगले आर्टिकल पर आते हैं। अब नेक्स्ट आर्टिकल में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करी गई हैं, मुराल पेंटिंग के बारे में चर्चा की गई है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट होता है हमारा टू के प्लस लाइक्स का, आप उसको अचीव करवा सकते हो। तो जितने भी लोग अभी देख रहे हैं वो सब फटाफट लाइक करेंगे तो इससे हम जल्दी जो है अपने टारगेट पर पहुँच पाएंगे। जो अगला आर्टिकल है बात करता है मुराल वॉल पेंटिंग के बारे में। तो ये मुराल पेंटिंग रिसेंटली न्यूज़ में आई है, तो समझेंगे आखिरकार मुराल पेंटिंग क्या है, कैसे बनाई जाती है। इसी के बेसिस पर आज का आपको थंबनेल भी देखने को मिल जाता है। आगे आते हैं, न्यूज़ क्या निकल कर आती है। तो हाल ही में खबर ये निकल कर आती है कि जो वॉल ऑफ पीस एक मुराल आर्ट है, एक मुराल आर्ट है, लगभग यहाँ पर 700 फीट लंबी दीवार के ऊपर यहाँ पे बनाया गया है, जो कि यहाँ पर रिसेंटली केरला की सरकार ने इसका उद्घाटन किया है। तो मुराल पेंटिंग इस वजह से यहाँ पर न्यूज़ में निकल कर आई है। तो आपको समझना होगा कि आखिरकार मुराल पेंटिंग है क्या, ठीक है ना, क्योंकि आपको इसका बैकग्राउंड जानना होगा, बैकग्राउंड आपसे पूछा जाएगा। तो जो इंडियन मुराल पेंटिंग्स है ना, ये कुछ इस प्रकार की पेंटिंग्स हैं जो कि किस पे बनाई जाती हैं, गुफाओं के अंदर, जो पैलेसेस के अंदर बनाई जाती हैं। गुफाओं के अंदर आप देख पाओगे इस प्रकार से दीवारों पर बनती हैं। पैलेसेस के अंदर भी यहाँ पर इस प्रकार से इन पेंटिंग्स को बनाया जाता है, ठीक है। देखो कुछ हमारे पास में एविडेंस भी रखे हैं। एविडेंस मतलब कुछ यहाँ पे आप कह सकते हो सबूत हैं हमारे पास में मुराल पेंटिंग्स के बहुत पुराने पुराने, जैसे अजंता एलोरा केव्स के बारे में, इन गुफाओं के बारे में आपने सुना होगा। तो इन गुफाओं की जो दीवार है यहाँ पर आपको इस प्रकार की मुराल पेंटिंग्स देखने को मिल जाती हैं। बाघ केव्स के अंदर में, then Sittanavasal caves के अंदर भी यहाँ पर इस प्रकार की मुराल पेंटिंग्स पाई जाती हैं। जो भी हमारी ओल्ड स्क्रिप्ट्स हैं, लिटरेचर है, वहाँ पर भी मुराल पेंटिंग्स के काफ़ी सारे एविडेंस पाए गए हैं, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। फिर एक बात आपसे और पूछी जा सकती है कि मुराल पेंटिंग्स को बनाने की टेक्निक क्या होती है। देखो ये जो टेक्निक है ना मुराल पेंटिंग्स को बनाने की, ये काफ़ी बार यहाँ पर डिस्कस की गई है। वैसे यहाँ पर इसको दीवार पर बनाया जाता है, ज़्यादातर यहाँ पर जो कलर्स हैं ना वो लोकली अवेलेबल होते हैं, उन्हीं कलर्स का इस्तेमाल किया जाता था। और जो ब्रश का इस्तेमाल किया जाता था उस समय पर, वो ब्रश बेसिकली जानवर के बालों से बनाया जाता था, जैसे कि गोट, कैमल और मंगूस के बालों से वो ब्रश बनता था, ठीक है ना। और उसके बाद में इस पेंटिंग में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह आ जाती है कि पहले तो यहाँ पे हम जो लाइम प्लास्टर होता है ना, चूने का एक पहले प्लास्टर लगाते हैं पूरी तरह से, एक पतली सी परत बिछाई जाती है, फिर उसके ऊपर पेंटिंग बनाई जाती है वाटर कलर के अंदर, ठीक है ना, वाटर कलर से पेंटिंग बनाई जाती है। जब वो हम लोग परत बिछाते हैं ना लाइम की, तो उसको थोड़ा सा गीला रखा जाता है ताकि जो हम कलर उसके ऊपर लगाएंगे वो कलर अच्छे से उसके अंदर बैठ जाए। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये वॉल पेंटिंग्स को बनाया जाता था, मुराल वॉल पेंटिंग्स, यहाँ पे ध्यान रखना। ये जो टेक्निक और जो पूरा का पूरा प्रोसेस है इंडियन वॉल पेंटिंग्स का, ये सब कुछ यहाँ पर डिस्कस किया गया एक संस्कृत टेक्स्ट के अंदर में, पाँच से लेकर छः सेंचुरी के आसपास का वो टेक्स्ट है। तो आप कह सकते हो इतनी पुरानी यहाँ पर ये बात देखने को मिलती है मुराल पेंटिंग्स की, ठीक है। बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। कई सारे अलग-अलग प्रकार के जो कलर्स हैं यहाँ पर यूज़ किए जाते थे, नेचुरल कलर्स का सबसे ज़्यादा यहाँ पर यूज़ किया जाता था, जैसे कि काजल मिल गई, काजल का इस्तेमाल कर लिया, चौक का इस्तेमाल कर लिया, चौक के लिए वाइट कलर का इस्तेमाल कर लिया, लैंप में से लैंप का जो ब्लैक कलर होता है उसका लैंप जब जलता है ना तो जो ब्लैक ब्लैक उसके आसपास जम जाता है उसका इस्तेमाल कर लिया। तो इस प्रकार से जो नेचुरल कलर्स हुआ करते थे उन्हीं का इस्तेमाल किया जाता था मुराल पेंटिंग के अंदर में।
अच्छा, म्यूराल होता क्या है? तो म्यूराल बेसिकली एक आर्ट वर्क है जिसको यहाँ पर पेंट किया जाता है और डायरेक्टली वॉल पर यहाँ पर आप कह सकते हो अप्लाई किया जाता है, यानी दीवार के ऊपर इसको बनाया जाता है, ठीक है ना। ये बात ध्यान रखनी है। कभी-कभी यहाँ पर आप देखोगे मुराल पेंटिंग छत के ऊपर जो होती है, लिंटर जो होता है उसके ऊपर भी यहाँ पर बनाया जाता है। बहुत सारी टेक्निक्स होती है मुराल पेंटिंग की, इसमें से जो फ्रेस्को है वो सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निक है। कौन सी वाली? फ्रेस्को वाली, ठीक है ना। तो जनरल टर्म में आप इसको वॉल पेंटिंग बोलते हैं, लेकिन अगर स्पेसिफिक टर्म में बात करें तो उसको फ्रेस्को बोला जाता है। तो ये बात भी ध्यान रखना है, मुराल फ्रेस्को सेम ही है, बात क्लियर हो गई। तो आपसे यहाँ से भी सवाल बन सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर आते हैं। अब ये आर्टिकल कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, बहुत ध्यान से इन चीज़ों को सुनते हुए चलना है आप सभी लोगों को। सबसे पहला आर्टिकल आता है कि इंडिया ने यहाँ पर अभी एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन की जो लीडरशिप है वो हासिल कर ली है। तो भारत के पास में इसकी लीडरशिप आ गई है, इस वजह से ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। तो ये तो आपने पढ़ लिया। अब इस पूरे आर्टिकल के अंदर ये समझाया है कि एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन है क्या, क्योंकि आपसे एग्जामिनेशन में यही पूछा जाएगा, तो ध्यान रखना इसके बारे में, ठीक है। तो न्यूज़ क्या है कि इंडिया के पास में लीडरशिप आ चुकी है एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन की, और यहाँ पर यह सारा का सारा डिस्कशन हो चुका है। अब इसके जो बेसिकली नए चेयरमैन है वो भी आ चुके हैं, और वो बेसिकली भारत के एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह। तो डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह आपको देखने को मिलेंगे। ये पहले हमारे मेंबर पर्सनल हुआ करते थे पोस्टल सर्विस के, लेकिन अब यहाँ पर इनके हाथ में बेसिकली आप कह सकते हो ये जो बॉडी है, इस बॉडी की लीडरशिप आ जाती है। चार साल तक यहाँ पर इस बॉडी के अंदर ये सर्व करने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने बताया इस बॉडी का नाम क्या है, ए पी पी यू, यानी एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन। इसकी लीडरशिप भारत के हाथ में है, और कौन अभी यहाँ पर इसके आप कह सकते हो लीडर बने हैं, वो हैं डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह। या आप यहाँ पर इनका लेटर देख पाओगे, ठीक है। तो बात यह है कि आपको पता होना चाहिए कि ए पी पी यू क्या है, क्योंकि ऐसे डायरेक्टली प्रीलिम्स के अंदर कई बार सवाल बनते हैं। एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन क्या है? ये बेसिकली एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है। इंटर गवर्नमेंटल बॉडी का मतलब है कई सारे देशों की सरकार मिलकर यहाँ पर काम करती है। जैसे लगभग इसके अंदर 32 अलग अलग मेंबर कंट्रीज हैं, तो 32 मेंबर से पहली बात तो यही ध्यान रखनी है, 32 इसके अंदर मेंबर्स हैं जो कि आपस में मिलकर काम करते हैं। 32 मेंबर्स कौन कौन से हैं? एशिया और पैसिफिक वाले रीजन के, इंडिया और इंडिया के आसपास वाली कंट्रीज के मेंबर्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और इस बॉडी का गोल क्या है, क्यों बनाया गया है, उससे पहले ये ध्यान रखना कि जो एशिया पैसिफिक रीजन के मेंबर्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं, ये तो आपने समझ लिया। ये इस बॉडी का नाम है एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन, ये भी आपने समझ लिया। ये बेसिकली एक ऐसी बॉडी है जो कि एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की। यूनाइटेड नेशन की ही यहाँ पर एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। इसका मेन काम क्या है? इसका मेन काम क्या है कि जो डाक होता है ना, डाक संबंध, यानी जो पोस्टल रिलेशंस होते हैं, डाक संबंध, वो देशों के अंदर इंप्रूव करने का ये काम करता है। जितने भी देश इसके अंदर आते हैं उनके बीच में डाक संबंध को इंप्रूव करने का काम करता है। इस बॉडी को बनाया गया था 1 जुलाई 1982 में। इसका हेडक्वार्टर बैंकॉक के अंदर थाईलैंड में देखने को मिलेगा। कहाँ पर? बैंकॉक में, ठीक है ना। बाकी एशिया पैसिफिक के अंदर ये काम करता है। एशिया पैसिफिक के अंदर जो डाक सर्विसेज होती हैं यानी पोस्टल सर्विसेज होती हैं वो बेसिकली इन 32 कंट्रीज आपस में मिलकर करती हैं। इसको हम ए पी पी यू के नाम से जानते हैं, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। ये हमने यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो ए पी पी यू को लेकर कवर कर लिए।
अगला आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पे बेसिकली ये डाउन टू अर्थ का है और डायरेक्टली एग्जामिनेशन में सवाल बन सकता है। इसको आप लोग GS paper number two health के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर पाओगे। तो इथियोपिया के बारे में चर्चा की जा रही है। इथियोपिया जो कि बेसिकली एक अफ्रीकन कंट्री है, इन्होंने क्या किया, अपने देश में एक जो मैप है ना उसको रिलीज कर दिया है। वो मैप क्या बताएगा कि इथियोपिया के अंदर जहाँ जहाँ पर अलग अलग जानवरों में, खासकर गाय भैंसों में जो बीमारी फैल रही है उसके बारे में जिक्र करेगा। तो इस प्रकार से का इन्होंने एक मैप जारी किया है। तो वो जो बीमारी है उसके बारे में चर्चा की जा रही है। उस बीमारी का नाम क्या है? उसका नाम है अफ्रीकन एनिमल ट्राइपेनामोसोमिस, ठीक है ना। तो यहाँ पर अफ्रीकन एनिमल ट्राइपेनोसोमिसिस करके यहाँ पर ये नाम आपको देखने को मिलेगा। ए ए टी बी यहाँ पर हम लोग इसको बोल रहे हैं। तो ये थोड़ा सा टिपिकल सा नाम है, बट यहाँ पर समझना होगा क्योंकि एग्जामिनेशन में डिजीज़ को लेकर कई सारे जो क्वेश्चंस हैं वो बन जाते हैं। तो हाल ही में जो इथियोपिया है, इन्होंने अपना जो पहला एडिशन है, एक एटलस का जो पहला एडिशन है वो कर दिया है रिलीज। उसमें क्या होगा, उसमें बेसिकली एक मैप ऐसा होगा, एक मैप जारी किया है, उसमें इथियोपिया का ही मैप है और उसमें ये पता चलेगा कि इथियोपिया में इस पर्टिकुलर इस इन इन, इन रीजन्स के अंदर में क्या है, ये बीमारी फैल रही है। तो जिन जिन रीजन्स के अंदर में इथियोपिया के अंदर वो बीमारी फैली होगी ना, उन उन रीजन का पूरा का पूरा मैप तैयार किया गया है। तो इथियोपिया कहाँ पर है पहले मैप में देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। ये आपको यहाँ पर थोड़ा मैप देखने को मिलेगा, ये पूरा का पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट हो गया। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में ये बेसिकली हॉर्न ऑफ अफ्रीका हो गया। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में ही जस्ट ऊपर इथियोपिया स्थित है। सॉरी, ये बड़ा सा आपको एरिया देखने को मिलेगा, ये इथियोपिया देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका हो गया। आपसे पूछा जाए हॉर्न ऑफ अफ्रीका क्या है, तो ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका बेसिकली चार देशों का ग्रुप है। ये बेसिकली एक सींग की तरह निकल रहा है ना बाहर, इस वजह से इसको हॉर्न ऑफ अफ्रीका बोलते हैं। तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन कौन से चार देश हैं? इथियोपिया, सोमालिया, जी, जीबूटी और साथ ही साथ में एरिट्रिया। ध्यान रखने का एक बहुत आसान तरीका है, यहाँ पर इसको ऐसे सीड करके ध्यान रखना, ठीक है ना। सीड मतलब एस से सोमालिया, ई से एरिट्रिया, ई से इथियोपिया और डी से जीबूटी। तो ये चार देशों से मिलकर पूरा का पूरा बनता है हॉर्न ऑफ अफ्रीका। हम बात कर रहे हैं किसकी? इथियोपिया की। इस एरिया में जहाँ जहाँ पर बेसिकली ये बीमारी फैली हुई है तो उस पूरे बीमारियों का जो मैप है वो इस पर्टिकुलर कंट्री ने तैयार किया है। इस वजह से जो ये बीमारी है ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। बीमारी का नाम है अफ्रीकन एनिमल ट्राइपेनासोमोसिस, ठीक है। आगे आते हैं, अब थोड़ा बीमारी के बारे में बात करते हैं। ये ए ई टी है क्या? अब इसको मैं ए ई टी बोलूँगा वरना बोलने में काफ़ी परेशानी हो रही है, ठीक है ना। ये जो बीमारी है ये होती है बेसिकली एक पैरासिटिक प्रोटोजोआ के माध्यम से। एक प्रोटोजोआ है जिसका नाम है ट्राइपेनोसोमोस, इसकी वजह से होती है। अब ये प्रोटोजोआ फैलता कैसे? ये ट्रांसमिट होता है एक फ्लाई की मदद से। ये जो आपको दिख रही है ना फ्लाई, इसको हम लोग बोलते हैं सेटसे फ्लाई। सेटसे फ्लाई की वजह से यहाँ पर ये ट्रांसमिट होता है, ठीक है ना। ये बेसिकली क्या करती है, अफ्रीका के अंदर ज़्यादातर खून चूसने का काम करती है मधुमक्खी। ये फ्लाई कह लो या मक्खी कह लो, ये जो बेसिकली यहाँ पर यही मक्खी जो है लगातार ट्रांसमिट करती है इस पर्टिकुलर बीमारी को, ठीक है, ये बात ध्यान में रखना। उसके बाद में ज़्यादातर यहाँ पर ये बीमारी आपको वहाँ के गाय भैंसों के अंदर देखने को मिल जाती है, उनके अंदर ज़्यादातर ये बीमारियाँ फैली हुई हैं, ठीक है। तो ये क्या है बेसिकली, ये बेसिकली यहाँ पर एक प्रोटोजोआ टायरापेनोसोम्स की वजह से यहाँ पर बीमारी फैलती है। और ये चीज़ कौन फैलाता है, ये बेसिकली एक सेट से जो फ्लाई है वो यहाँ पर इसको फैलाती है, ठीक है ना। ये बात क्लियर हो गई। आगे बात करते हैं, इस बीमारी की कोई भी आपको वैक्सीन वगैरह नहीं देखने को मिलती है, कोई भी प्रॉपर दवाइयाँ वगैरह आज के समय पर नहीं है, इस वजह से ही थोड़ा सा और ज़्यादा ये प्रॉब्लम्स को क्रिएट करता है। इवन ये बीमारी इंसानों के अंदर यानी कि अफ्रीका के अंदर जो लोग हैं, जो ह्यूमंस हैं, वहाँ पर भी फैल जाती है। इसको हम लोग स्लीपिंग सिकनेस के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखना, ठीक है ना। बाकी कई सारे प्रोजेक्ट्स आज के समय पर चलाए जा रहे हैं इस बीमारी को रोकने के लिए, जैसे एक का नाम है कॉम्बैट प्रोजेक्ट, ठीक है। कॉम्बैट प्रोजेक्ट के अंदर में हम लोग काम कर रहे हैं इस बीमारी को कंट्रोल करने का। यूरोपियन जो कमीशन है, इन्होंने लगभग चार साल के लिए कुछ पैसा लगा दिया है कि हम लोग क्या करेंगे, अफ्रीका में इस बीमारी को लेकर और रिसर्च करेंगे, इनोवेशन करेंगे और इस रिसर्च इनोवेशन के माध्यम से इस बीमारी को ठीक करेंगे। तो ये जो पैसा यूरोपियन कमीशन ने लगाया है, ये अगस्त 2021 से अगस्त 2025 तक खर्चा जाएगा। अफ्रीकन कंट्रीज़ जैसे कि South Africa, Burkina Faso, Cameroon, Ivory, उसके बाद में मोजाम्बिक, युगांडा, इन सब देशों के अंदर यहाँ पर ये पैसा लगाने वाले हैं ताकि इस बीमारी को टैकल किया जा सके, ठीक है। बात क्लियर हो गई। ये बीमारी कैसे होती है? एक प्रोटोजोआ, एक पैरासिटिक प्रोटोजोआ की वजह से। प्रोटोजोआ क्या है? तो यहाँ पर जो प्रोटोजोआ आपको देखने को मिलता है ना, ये बेसिकली एक ऐसा जीव है जो कि यहाँ पर कभी-कभी आप देखोगे इंसानों के अंदर में भी काफ़ी सारी जो बीमारियाँ हैं उसको उत्पन्न करते हैं ये, ठीक है। बहुत सारी जो बीमारियां हैं उनको यहाँ पर पैदा कर देते हैं। जो बीमारियां पैदा करते हैं तो उनको हम लोग रोगकार प्रोटोजोआ कहते हैं, जैसा कि अभी जिस प्रोटोजोआ के बारे में हमने डिस्कशन किया है ना, उसके बारे में चर्चा की जा रही है। तो ये बीमारी कैसे फैलती है? इस फ्लाई की वजह से फैलती है, ये हम लोगों ने यहाँ पर समझ लिया। ये फ्लाई यहाँ पर इस प्रोटोजोआ को इंसानों के अंदर यहाँ पर फैला देती है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। आगे आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पर हम एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में चर्चा करेंगे, काफ़ी ज़्यादा यहाँ न्यूज़ में है। रिसेंटली क्या हुआ है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने श्रद्धांजलि दी है रानी वेलु नचियार जी को, इनकी बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर। इस वजह से यहाँ पर ये पर्सनैलिटी काफ़ी न्यूज़ में है। आपको पता होगा जीएस पेपर नंबर वन के अंदर पर्सनैलिटी को लेकर क्वेश्चंस आते रहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप यहाँ पर पीएम मोदी का ट्वीट भी देख पा रहे होंगे। तो रानी वेलु नचियार जी कौन थी, आओ इनके बारे में डिस्कशन करेंगे, किस प्रकार से यहाँ पर इन्होंने अंग्रेजों को हराया वो भी यहाँ पर हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। आपका हिस्ट्री का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो न्यूज़ क्या है ये तो मैंने आपको बता दिया। रानी वेलु नचियार जी के बारे में बात करें तो इनका जन्म होता है तीन जनवरी सत्रह सौ तीस में। तो रिसेंटली जो तीन जनवरी निकली है ना, इसी वजह से यहाँ पर इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी है उसका सेलिब्रेशन यहाँ पर किया गया है। इनका जन्म कहाँ पे होता है? तमिलनाडु के अंदर जो रमंथापुरम है वहाँ पर हुआ था।
ये पहली क्वीन थी जिन्होंने यहाँ पर लगातार ब्रिटिश रूल को अपोज किया। जो अंग्रेज़ों का शासन था उसके अगेंस्ट में खड़ी होने वाली पहली यहाँ पर ये रानी बनकर निकली और उन्होंने यहाँ पर अंग्रेज़ों से लड़ाई भी की। यानी ये बात की जा रही है सेपॉई म्यूटनी के भी कई साल पहले की, उस समय पर यहाँ पर ये पूरी तरह से ये लड़ाई कर रही थी अंग्रेज़ों से। उसके बाद में इनको काफ़ी ट्रेन भी किया गया अलग अलग वॉर के अंदर यहाँ पर ये ट्रेन हो चुकी थी मार्शल आर्ट, और उसके बाद मार्शल आर्ट में भी जैसे वलारी, सिम्बलम, यानी कि कुछ ऐसी लड़ाइयाँ जहाँ पर डंडों का इस्तेमाल किया जाता है, हॉर्स राइडिंग हो गया या फिर धनुष चलाना, ये सारी चीज़ें यहाँ पर सीख चुकी थी, इनकी ट्रेनिंग इनको पूरी तरह से मिल चुकी थी। और काफ़ी सारी भाषाएँ यहाँ पर इनको आती थी, जैसे कि आप देखोगे फ्रेंच, इंग्लिश, उर्दू, यहाँ पे आराम से यहाँ पर ये बोलियाँ करती थी, ये भी बात बताई जाती है इस पर्टिकुलर आर्टिकल में। तो कई सारी इमेजेस यहाँ पर आप देख पाओगे रानी वेलु नचियार जी के, ये यहाँ पर कुछ इमेजेस आपको नजर आएंगी। बाकी यहाँ पे बाद में ये शादी करती हैं एक किंग से, किंग ऑफ शिवगंगा, ठीक है ना, उनका किंग का नाम आपको ये लंबा सा नाम ये दिख रहा होगा, ठीक है ना। बाद में यहाँ पर क्या होता है कि इनकी एक बेटी भी होती है और उसके बाद में जो ब्रिटिश सोल्जर्स हैं, ब्रिटिश सोल्जर यहाँ पर इनके हस्बैंड को मार देते हैं, ठीक है। बाद में यहाँ पर ये बैटल के अंदर ये भी आती हैं और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में यहाँ पर ही पूरी तरह से वॉर लड़ती हैं। जब यहाँ पर इनके हस्बैंड को मार दिया गया तो फिर उसके बाद में ये कोलेब्रेशन करती हैं हैदर अली और साथ ही साथ में गोपाल नायकर के साथ में। कोलेब्रेशन करने के बाद में यहाँ पर ये वॉर लड़ती हैं ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में और यहाँ पर एक विक्टोरियस, विक्टोरियसली आप कह सकते हो कि उभर कर आती हैं। आप कह सकते हो कि यहाँ पर इनकी एक जीत जो है वो यहाँ पे हम देख सकते हैं ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में, ठीक है ना। बाद में क्या होता है, जो भी इनके पास में पावर्स आती हैं बाद में जीतने के बाद में वो सारी की सारी जो पावर्स हैं वो मारुदू ब्रदर्स को दे देती हैं। मारुदू ब्रदर्स को यहाँ पर ही पावर्स जो है ना ये प्रोवाइड करवा देती हैं ताकि वो हमारे कंट्री को एडमिनिस्टर कर सकें। ये पावर्स मारुदू ब्रदर्स को दी गई थी 1780 में ताकि वो हमारे देश को एडमिनिस्टर कर सकें इन पावर्स के माध्यम से, ठीक है ना। तो बात ध्यान रखना, आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है। मैं बिल्कुल एकदम शॉर्ट चीज़ें लेकर आया हूँ, यानी कि जैसे आर्टिकल चर्चा में है ना, तो इस आर्टिकल के बिल्कुल जो भी काम काम की चीज़ें हैं सिर्फ वो वो मैं आपको बता रहा हूँ। इस वजह से आर्टिकल थोड़े छोटे हैं, लेकिन ज़्यादा आर्टिकल्स आप कवर कर रहे होंगे, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होगी जो आप छोड़ रहे होंगे, ठीक है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब यहाँ पे क्या बात की जा रही है, यूरोप के अंदर हमने देखा है कि देखो अभी दुनिया भर में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है। दुनिया भर में नहीं कहेंगे तो फिर भी यहाँ पर आप देखोगे नॉर्थ के अंदर काफ़ी ठंड पड़ती हुई नज़र आ रही है। अभी इंडिया में यहाँ पर आप देखोगे नॉर्थ नॉर्दर्न साइड में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है। इवन ऊपर की साइड में और ठंड होनी चाहिए थी, है ना, नॉर्थ की साइड में और ठंड होनी चाहिए, जैसे रशिया, फ्रांस और ये सारे देश हो गए, नीदरलैंड, चेक रिपब्लिक, लिथुआनिया, लातविया, ये सब जम जाते हैं बर्फ़ में। इस समय भरपूर मात्रा में बर्फ़ पड़ती है, लेकिन हुआ क्या, इस समय वहाँ पे बर्फ़ दिखाई नहीं पड़ रही है, तो गर्मी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। जहाँ ठंड बढ़नी चाहिए वहाँ पे वो गर्मी बढ़ चुकी है, तो इस वजह से यहाँ पर ये आर्टिकल न्यूज़ में है। तो अभी के समय पर, विंटर के समय पर वहाँ पर एक हीट वेव देखने को मिल रही है, यानी कि आप कह सकते हो गर्मी की जो लू है ना वो वहाँ पर चलती हुई नजर आ रही है यूरोप के अंदर में।
हालाँकि टेम्परेचर इतना नहीं गिरा है, फिर भी काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है, आप ऐसा कह सकते हो। इसको हम लोग बोलते हैं हीट डोम। तो यूरोप के अंदर हीट डोम बना है, इसी वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है, ठीक है। तो हीट डोम क्या होता है मैं आपको समझा दूँगा। देखो वैसे क्या होता है, टेम्परेचर वहाँ पर माइनस ग्यारह, माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस होता है। वो टेम्परेचर बढ़कर आज के समय पर 10 से 20 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुँच चुका है। तो इस वजह से लोगों को गर्मियाँ बहुत लग रही हैं आज के समय में, ठीक है। मैं बात कर रहा हूँ कौन-कौन से देशों की। यूरोप के अंदर सात देश हैं ऐसे जहाँ पर गर्मी पड़ रही है इस समय। जनवरी के महीने में गर्मी पड़ रही है, जबकि वहाँ पे हर साल बर्फ़ रहती है, पूरे साल बर्फ़ रहती है और इस समय तो बहुत बुरा हाल होता है, लेकिन इस समय गर्मी पड़ती हुई नजर आ रही है। कहाँ कहाँ पर? पोलैंड में, डेनमार्क में, चेक रिपब्लिक, नीदरलैंड, बेलारूस, लिथुआनिया और लातविया, इन देशों की बात यहाँ पर की जा रही है, ठीक है ना। क्यों यहाँ पे गर्मी क्यों पड़ रही है? क्योंकि वहाँ पर हीट डोम बना है। तो हीट डोम क्या होता है अभी मैं आपको आगे समझाऊँगा। वैसे तो यहाँ पर टेम्परेचर इस समय माइनस में चला जाता है, लेकिन अभी के समय पर ये टेम्परेचर 10 से 20 डिग्री सेल्सियस के आसपास है, तो लोगों को गर्मी ज़्यादा लग रही है। और ये लोग हैं ना, ये हमेशा ठंड में रहते हैं, पूरे पूरे साल ठंड में यहाँ, क्योंकि पूरे साल ठंड पड़ती है तो ठंड में रहते हैं, तो उनको गर्मी में रहने की इतनी आदत है भी नहीं, है ना। तो इस समय पे इनको थोड़ी ज़्यादा गर्मी लग रही है। तो 10 से 20 डिग्री सेल्सियस पहुंचा हीट डोम की वजह से, इस वजह से ये न्यूज़ में बना हुआ है। तो हीट डोम बेसिकली ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्टली सवाल बना बन सकता है हीट डोम के बारे में। तो आप समझते हैं हीट डोम क्या होता है। देखो यहाँ पर आप एक पर्टिकुलर पिक्चर देखोगे, ठीक है। डोम क्या होता है? गो डोम बेसिकली गुंबद जैसा होता है, ऐसा हो गया है ना, ये डोम हो गया। देखो मान लो यहाँ पर ये लैंड है, ये एक ज़मीन है, यहाँ पर एक इंसान खड़ा हुआ है, या सब कुछ यहाँ पर ज़मीन पर देखने को मिलेगा। इसके ऊपर अगर मैं डोम बनाऊँ ज़मीन के ऊपर तो कैसे बनेगा? ऐसा डोम बनेगा, गुंबद की तरह। ये बेसिकली डोम कहलाता है। इसके अंदर जो हीट है ना, जो गर्मी है वो भर जाती है, इसको हम हीट डोम बोलते हैं। तो कहोगे ऐसे कैसे? तो मैं आपको पीछे रीज़न समझाता हूँ क्या क्या होता है। हीट डोम कब होता है? जब जो हाई प्रेशर ट्रैप्स, जो हाई प्रेशर होता है ना, ये वार्म एयर को ट्रैप कर देता है इस पर्टिकुलर रीजन में लंबे समय तक। अब मतलब क्या है, मैं आपको समझाता हूँ। ये नीचे ज़मीन हो गई, ज़मीन में से क्या हो रहा है यहाँ पर, जो बेसिकली यहाँ पे हमारी गर्म हवाएँ ना वो ऊपर उठ रही हैं, ऊपर उठ रही हैं। लेकिन आपको पता होगा कि पृथ्वी का जब पूरा का पूरा आप बेसिकली मैप देखोगे, एक सेकेंड रुक जाओ, ये आप पिक्चर जब देखोगे तो आपको पता है ऊपर जेट स्ट्रीम्स बहती हैं। जेट स्ट्रीम मतलब सबसे ऊंचाई पर बहुत ज़्यादा ठंडी हवाएं बहती हैं, बहुत ज़्यादा ठंडी हवाएं बहती हैं बिल्कुल ऊंचाई के ऊपर, उनको हम लोग जेट स्ट्रीम्स बोलते हैं, ठीक है। तो जब ये जेट स्ट्रीम्स और ज़्यादा चौड़ी हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती हैं, चौड़ी होने के साथ साथ जब ये चौड़ी हो जाती है ना तो बहुत धीरे धीरे बहती हैं, और कभी कभी पर ये जेट स्ट्रीम बहुत ज़्यादा इतनी धीरे हो जाती है कि ऐसा लगता है वो रुकी हुई हैं, ज़्यादा तेज़ी से ट्रैवल नहीं कर रही हैं। तो ये जो जेट स्ट्रीम्स होती हैं बेसिकली ठंडी हवा होती हैं, ध्यान रखना। ठंडी हवा पर आपको पता है जो बेसिकली ठंडी हवा होती है वहाँ पर हाई प्रेशर बनता है, और जो गर्म हवा होती है वहाँ पर लो प्रेशर बनता है, ये आपको पता होगा। तो ये जो ऊपर की साइड में हवा बह रही है जेट स्ट्रीम होती है, और ये बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है, मैंने आपको बताया ठंडी रहती है। और जब एक समय पर ये काफ़ी चौड़ी हो जाती है ना, तो ये चौड़ी होने के बाद में जो वेव्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाती हैं, ब्रॉड हो जाती हैं। तो ये जो वेव्स हैं ये ब्रॉड होने के बाद में बहुत धीरे धीरे चलती हैं और बहुत धीरे धीरे चलने के साथ साथ आप कह सकते हो थम भी जाती हैं। जब ये थम जाती हैं ना तो इसके अंदर जो नीचे से ऊपर हवा गरम गरम हवा जब उठ रही है तो इसके नीचे ही बंद हो जाती है। यानी कि ऊपर हाई प्रेशर बना हुआ है, ऊपर यहाँ पर जो जेट स्ट्रीम से वो चल रही हैं बड़ी बड़ी चौड़ी चौड़ी जेट स्ट्रीम चल रही हैं, ऊपर हाई प्रेशर बना हुआ है, नीचे से जब ये गर्म हवा उठ रही है ऊपर तो वो गर्म हवा ऊपर जाकर इससे बाहर नहीं निकल पाती है, यहाँ पर दबी रह जाती है। तो हाई प्रेशर ने क्या किया, गर्म हवा को नीचे ढकेल कर इसके अंदर ही बंद कर दिया। तो ये जो बेसिकली डोम बन जाता है, इसके अंदर जो गर्म हवा है वो ट्रैप हो जाती है। तो क्या करता है, ध्यान रखना, आपसे पूछा जाए कौन सा प्रेशर जो है गर्म हवा को ट्रैप करता है हीट डोम में, तो हाई प्रेशर जो है गर्म हवा को यहाँ पर फंसा देता है। तो ये हवा कहीं पर भी निकल नहीं पाई। जब निकल नहीं पाई तो इससे यहाँ पर क्या हो गया, इससे यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर एरिया है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो गया। तो वही चीज़ यहाँ पर आपको इधर यूरोप के अंदर देखने को मिलती है। ऊपर जो ठंडी हवाएं हैं वो चौड़ी होने के बाद में, बहुत धीरे चलने के बाद में कभी-कभी रुक भी जाती हैं, जिसके चक्कर में जो गर्म हवा जा रही हैं वो यहाँ पर थम जा रही हैं, बेसिकली रुक जा रही हैं, वो ऊपर नहीं निकल पा रही हैं और उसके चक्कर में उस पर्टिकुलर एरिया में बहुत ज़्यादा गर्मी हो जा रही है। ठीक है, और जो गर्म हवाएं उस एरिया में जब तक फंसी रहेंगी, जितने लंबे समय तक फंसी रहेंगी उतने उतने में आप देखोगे गर्मी जो है वो बढ़ती चली जाएगी। ये मैंने आपको बता दिया। ठीक है, तो हीट वेव के बारे में आपने समझ, सॉरी हीट डोम के बारे में आपने समझ लिया। हीट डोम का फॉर्मेशन बेसिकली जेट स्ट्रीम के ऊपर डिपेंड करता है, ये मैंने आपको बता दिया। जेट स्ट्रीम जो कि बेसिकली हाई एटमॉस्फेयर पर, यानी कि जो हमारा वातावरण है बिल्कुल ऊंचाई पर जो हवाएं बह रही होती हैं उसको हम जेट स्ट्रीम बोलते हैं। तो जेट स्ट्रीम जो बेसिकली बहती है ना, इसका वेव लाइक पैटर्न है। वेव लाइक पैटर्न मतलब इस प्रकार से लहरों में यहाँ पर ये बहती है, ये मैंने आपको बताया। नॉर्थ से साउथ में बहती है और फिर उसके बाद में फिर से यहाँ पर नॉर्थ में बहती है। लेकिन मैंने आपको बताया जब ये वेव्स बड़ी हो जाती हैं, चौड़ी हो जाती हैं, उसके बाद में ये बहुत धीरे धीरे चलती हैं, कभी-कभी यहाँ पर एक जगह थम भी जाती हैं। तो इसके चक्कर में यहाँ पर होता यह है कि जो ये हीट डोम है वो बन जाता है और एक गर्म हवा वहीं पर फंस जाती है, क्योंकि हाई प्रेशर उस गर्म हवा को नीचे ढकेल देता है। क्योंकि मैंने आपको बताया जेट स्ट्रीम ठंडी हवाएं हैं, ठंडी हवाएं मतलब हाई प्रेशर, और वो हाई प्रेशर क्या करता है, गर्म हवा को अंदर दबा कर रखता है। इसी को हम लोग यहाँ पर हीट डोम बोलते हैं। ऐसे इंस्टांसेस पहले भी कई बार देखने को मिले हैं, ये तो हम साल 2023 में देख रहे हैं। इससे पहले साल 2021 में ऑलरेडी हीट डोम बना था। कहाँ कहाँ पर? वेस्टर्न कनाडा में, यूएस में हीट डोम बनकर आया था। उसके बाद में कई सारे और भी अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर ही हीट डोम बनकर आया है, ऐसी बातें भी बताई जा रही हैं। आर्टिकल अगला आर्टिकल और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पर ये हमने एआईआर से लिया है, ठीक है ना। एआईआर के आर्टिकल भी कुछ अच्छे अच्छे आर्टिकल आते हैं, आपको पता होगा, वो मैंने यहाँ पर कवर करने की कोशिश की है। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे वर्ल्ड ब्रेल डे के बारे में। तो वर्ल्ड ब्रेल डे रिसेंटली यहाँ पर ऑब्जर्व किया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऐसे क्वेश्चंस आपसे कई बार डायरेक्टली वन डे एग्जामिनेशन के अंदर भी बन जाते हैं। तो आपको समझाता हूँ कि वर्ल्ड ब्रेल डे क्या होता है, इसका मतलब यहाँ पर क्या होता है। हर साल 4 जनवरी को ये दिन ऑब्जर्व किया जाता है, ध्यान रखना, हर साल 4 जनवरी को। तो इस बार भी चार जनवरी को ये वर्ल्ड ब्रेल डे ऑब्जर्व किया गया था।
जो ये डे है ना, ये बेसिकली यहाँ पर इसमें होता क्या है, ये जो ब्रेल नाम दिया गया, ये ब्रेल नाम क्यों दिया गया? ये ब्रेल नाम दिया गया एक इन्वेंटर के ऊपर। फ्रांस के ही एक व्यक्ति हैं लुइस ब्रेल, इन्होंने यहाँ पर इस दिन को फाउंड किया है। इस वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो कि इन्हीं के नाम के ऊपर ये नाम दे दिया गया वर्ल्ड ब्रेल डे। ठीक है, तो मैंने आपको बताया फ्रांस के ही एक लुइस ब्रेल हैं, इन्हीं के नाम पर, क्योंकि इन्होंने क्या किया था, ब्रेल लैंग्वेज को, ब्रेल भाषा को ढूंढा। जो ब्रेल भाषा है ना, इसको 1809 में ढूंढा इन्होंने, जिसके बेसिस पर यहाँ पर क्या होता है कि इनको बेसिकली इनके नाम के ऊपर एक दिन को मनाया जाता है, जिसका मैंने नाम बताया वर्ल्ड ब्रेल डे। अच्छा, ब्रेल भाषा कौन सी होती है? तो यहाँ पर ये देखो, काफ़ी सारे ऐसे बच्चे होते हैं, काफ़ी सारे ऐसे लोग होते हैं जो देख नहीं पाते, है ना, ब्लाइंड होते हैं या विजुअली इम्पेयर्ड होते हैं, देखने की क्षमता उनकी ख़त्म हो चुकी है। तो यहाँ पे वो लोग क्या करेंगे, उनको कैसे पढ़ना होगा, तो उसके लिए यहाँ पर ये पूरा का पूरा ब्रेल लैंग्वेज बनाया गया था इन इन्वेंटर के थ्रू। ब्रेल लैंग्वेज क्या होती है, इस प्रकार से एक शीट है, इस पर ऊपर छोटे छोटे दाने आपको दिख रहे होंगे जो कि उठे उठे यहाँ पर बने हुए हैं, डॉट डॉट्स दिख रहे होंगे, रेस डॉट्स जिसको हम लोग बोलते हैं। तो ये अलग अलग पैटर्न्स पे बनाए गए। तो इंसान यहाँ पर जो बच्चा देख नहीं पा रहा है, जो व्यक्ति देख नहीं पाता है, है ना, तो वो यहाँ पर इसको टच करके फील करेगा ये कौन सा पैटर्न है, ये क्या चीज़ लिखी हुई है। इसको हम लोग बोलते हैं ब्रेल लैंग्वेज। तो ये ब्रेल लैंग्वेज यहाँ पर इन इन्वेंटर ने फाउंड करी थी और यही यहाँ पर जो ब्रेल लैंग्वेज है इसको आगे बढ़ाने के लिए क्या होता है, यहाँ पे जो चार जनवरी है इसको हम लोग वर्ल्ड ब्रेल डे की तरह देखते हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई। और इस दिन यहाँ पे हम लोग अवेयरनेस, एक जागरूकता फैलाते हैं कि भले यहाँ पर जो लोग हैं भले ही वो देख ना पा रहे हों, लेकिन उनके पास में कम्युनिकेशन करने का एक बहुत अच्छा यहाँ पर आप कह सकते हो ये ज़रिया है ब्रेल। इसके माध्यम से वो चीज़ों को समझ पाएंगे, इस पैटर्न के ऊपर हाथ से वो समझ पाएंगे कि वो पैटर्न क्या है, वो क्या चीज़ है। तो ये चीज़ यहाँ पर उनको हेल्प करेगी बहुत ज़्यादा और वो सोसाइटी के अंदर पूरी तरह से पार्टिसिपेट भी कर पाएंगे। तो इस वजह से यहाँ पर ध्यान रखना। तो ब्रेल के आपसे पूछा जा सकता है, ब्रेल भाषा का किसने इन्वेंट किया है, लुइस ब्रेल ने इन्वेंट किया है और वर्ल्ड ब्रेल डे हम चार जनवरी को ऑब्जर्व करते हैं इसी के बेसिस पर। ठीक है, तो एक छोटा सा आर्टिकल था। अगला न्यूज़ आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, Indian express के एक्सप्लेन सेक्शन पर यह पब्लिश हुआ है। क्या बात की गई है, महादई के बारे में, महादई जो वाटर शेयरिंग डिस्प्यूट है उसके बारे में। आपको पता होगा महादई नदी जो है ना, इसका पानी को लेकर, इसकी पानी को शेयरिंग को लेकर बहुत लंबे समय से विवाद चल रहा है और वो विवाद जो है वो आज के समय पर काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। तो मैं आपको समझाता हूँ बहुत सिंपल से शब्दों में आखिरकार वो विवाद क्या है, क्या है कलसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट, वो भी मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा। तो हुआ क्या है, न्यूज़ क्या है, पहले हम उसको समझ लेते हैं। 30 दिसंबर 2022 की बात है, यानी कि जब हमारा साल पिछला साल खत्म हुआ है। तो 30 दिसंबर 2022 को कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई, इन्होंने अपनी लेजिस्लेटिव असेंबली से ये बोला कि सरकार ने, यानी कि उनकी सरकार ने, राज्य सरकार ने बेसिकली एक क्लियरेंस रिसीव कर लिया है। उन, उनकी राज्य सरकार को एक क्लियरेंस मिल चुका है केंद्र सरकार की साइड से, और वो क्लियरेंस किस चीज़ को लेकर है, महादई नदी के ऊपर यहाँ पर प्रोजेक्ट लगाने का, क्योंकि महादई नदी के ऊपर यह प्रोजेक्ट लगाने को लेकर ही विवाद चल रहा है।
कर्नाटका चाहता है, क्या चाहता है कि यहाँ पर हम लोग महादई नदी के ऊपर दो बांध बना लें, इस बांध के माध्यम से कर्नाटका को पानी मिलेगा। लेकिन गोवा यहाँ पर ये बांध बनाने दे नहीं रहा था। ये डिस्प्यूट था, गोवा यहाँ पर इसके अगेंस्ट में खड़ा था, वो उसका कहना था ये पानी हमारे पास आएगा नहीं, पानी यहाँ पर रुक जाएगा, कर्नाटका सारा पानी ले लेगा। तो ये डिस्प्यूट चल रहा था। तो अब इसका यहाँ पर एक सोल्यूशन जो है वो बेसिकली आया। जो यहाँ पर ये प्रोजेक्ट था, इस प्रोजेक्ट को लेकर जितना भी क्लियरेंस था वो सारा का सारा कर्नाटका को मिल चुका है, कर्नाटका इस प्रोजेक्ट को डेवलप करेगा। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो मैं आपको समझाता हूँ आखिरकार क्या है ये पूरा का पूरा कालसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट। ठीक है, यहाँ पर आपको ये मैप दिखेगा, इस मैप में आपको यहाँ महाराष्ट्र दिखेगा, महाराष्ट्र के जस्ट नीचे आपको ये कर्नाटका दिखेगा, कर्नाटका के जस्ट बराबर में आपको यहाँ पर ये गोवा दिख रहा होगा, सॉरी यहाँ पर बेसिकली गोवा आपको नजर आएगा। ठीक है, हाँ यहीं पर है, ये गोवा हो गया, ये कर्नाटका हो गया, ये महाराष्ट्र हो गया, ये तीनों बिल्कुल साथ में है। तो अभी हम किस किस की बात कर रहे हैं, कर्नाटका और गोवा की बात कर रहे हैं, तो लोकेशंस यहाँ पर ध्यान रखना। तो कालासा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट का मकसद यहाँ पर क्या था, मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। मैंने अभी आपको जो मैप दिखाया था ना, एक बार फिर दिखाता हूँ, ये कर्नाटका, ये गोवा। इस मैप को जूम करके देखोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ये जो डार्क कलर है ये कर्नाटका है और जो ये लाइट कलर है यहाँ पर ये गोवा है। इन दोनों के बीच का बॉर्डर आपको ये देखने को मिल जाएगा, ये इन दोनों के बीच का बॉर्डर है। तो होता क्या है, कर्नाटका से एक नदी निकलती है जिसको हम लोग बोलते हैं महादई नदी। महादई नदी यहाँ पर इस प्रकार से वेस्टर्न घाट से निकल कर आती है और निकल कर आकर यहाँ पर इस प्रकार से बहकर जाती है। ठीक है, तो महादई नदी यहाँ पर कर्नाटका से निकल कर आई और बहकर इस प्रकार से चली गई। तो कर्नाटका में क्या हो रहा है कि अभी के समय पर ये जो एरियाज है, कुछ ऐसे एरियाज हैं, कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट जैसे धारवाड़, गदग, बेलगावी, कुछ ऐसे डिस्प्यूट्स, ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर पानी की बहुत ज़्यादा कमी है। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं जहाँ पर पानी की बहुत ज़्यादा कमी है, पानी प्रॉपरली नहीं है। ठीक है, यहाँ पर भी एक नदी इस प्रकार से निकल कर जाती है जिसको हम लोग बोलते हैं मालप्रभा नदी। इधर है महादई नदी, ऊपर है मालप्रभा नदी। ठीक है ना, तो कर्नाटका चाहता है कि महादई नदी से पानी निकाल कर मालप्रभा नदी के अंदर पहुंचाया जाए और इस नदी से फिर जो पानी है वो इधर के डिस्ट्रिक्ट्स को दिया जाए, क्योंकि यहाँ पर कर्नाटका में पानी की काफ़ी ज़्यादा कमी है, लोगों को पानी नहीं मिल पा रहा है। ठीक है, तो आप कहोगे ठीक है, तो पानी कैसे ले जाया जा रहा है? पानी ले जाने के लिए दो डैम बनाए गए हैं। दो डैम कहाँ कहाँ बनाए गए? अलग अलग नदी के ऊपर। अभी आपने कालसा बंदूरा सुना है ना, कालसा बंदूरा नाला प्रोजेक्ट, वो क्या है? तो कालसा बेसिकली एक ट्रिब्यूटरी है। कालसा जो है बेसिकली यहाँ पर क्या है, सहायक नदी है, और इधर यहाँ पे बंदूरा भी एक सहायक नदी है हमारी महादई नदी की। ठीक है, तो महादई नदी की कालसा भी सहायक नदी है और बंदूरा भी। तो इस यहाँ पर बेसिकली एक डैम बना दिया, इस सहायक नदी पर एक डैम बना दिया बंदूरा डैम, और इधर कालसा के ऊपर यहाँ पर बना दिया डैम एक कालसा डैम। तो ये एक डैम यहाँ हो गया, एक डैम यहाँ हो गया। इससे क्या होगा, कर्नाटका पानी स्टोर करके क्या करेगा, पानी स्टोर करने के बाद में इस प्रकार से महा मालप्रभा नदी के अंदर भेज देगा। इधर से पानी स्टोर करके मालप्रभा नदी के अंदर भेज देगा और ये जो पानी है फिर इधर के लोग यहाँ पर इस्तेमाल कर पाएंगे। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो कहोगे इसमें क्या प्रॉब्लम हो गई? इसमें प्रॉब्लम हो गई कि, कि गोवा का कहना यह था कि सारा पानी यहाँ से जो भी पानी निकल कर आ रहा है, क्योंकि नदी यहाँ से बह रही है ना, नदी बहकर इधर जा रही है, तो पानी जो भी है ये सब के सब इन्होंने अपने एरियाज के अंदर यूज़ कर लिया है, अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर यहाँ पर ये पानी दे रहे हैं। तो गोवा यहाँ पर इस प्रकार से इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को बेसिकली ओपोज कर रहा था।
तो अभी यहाँ पर सरकार ने जो भी अपने सजेशन है वो जारी करे हैं, बोला है कि आप इस प्रकार से काम कर सकते हो। तो सरकार ने क्या बोला है, मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में समझाता हूँ। जो ट्राइब्यूनल उसने क्या बोला है, देखो एक ट्राइब्यूनल बेसिकली बनाया गया था पिछली वाली सरकार के थ्रू नवंबर 2010 में। तो ट्राइब्यूनल ने 2018 में बेसिकली एक अपना एक सजेशन दिया और ये बोला कि जो भी पानी है इस महादई नदी का वो पानी बांट दिया जाएगा। कुछ पानी यहाँ पर, यानी कि उस नदी का जो पानी है, कुछ पानी यहाँ पर कर्नाटका को मिल जाएगा, कुछ गोवा को मिल जाएगा वो, और कुछ महाराष्ट्र को मिल जाएगा, अपने हिसाब से पानी बांट लेंगे, तो इससे कोई दिक्कत होगी नहीं। तो पानी बांटने में यहाँ पर इन्होंने कुछ कुछ यहाँ पर जो पानी है वो वैसे अलाउ कर दिया। जैसे आप यहाँ पर देख पाओगे कि महादई नदी का जो बेसिन है ये बेसिकली यहाँ पर कर्नाटका में देखने को मिलेगा। तो वैसे कर्नाटका को कुछ पानी दे दिया गया, कुछ करना, कुछ बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो कि गोवा को दे दिया गया और कुछ यहाँ पर बेसिकली महाराष्ट्र को दे दिया गया। तो ये इस प्रकार से यहाँ पे सरकार का एक नोटिफिकेशन था जिसने, जिसको 2020 फरवरी में जारी किया गया था कि आप इस बेसिस पर काम कर सकते हो, और इस बेसिस पर यहाँ पर जो कर्नाटका है वो यहाँ पर डैम बना भी सकता था। तो यहाँ पर अब क्या है कि ये जो अप्रूवल है वो यहाँ पे कर्नाटका सरकार को मिल चुका है, सरकार को यहाँ पे क्लियरेंस मिल चुका है। अब वो यहाँ पे क्या करेंगे, अपना जो प्रोजेक्ट वगैरह वो बनाएंगे जो कि लंबे समय से रुका पड़ा था। ठीक है, तो ध्यान रखना महादई क्या है, महादई रिवर कहाँ पर, कहाँ से निकलती है, जैसे मैंने आपको बताया, ध्यान रखना महादई नदी कहाँ से निकलती है, महादई नदी ओरिजिनेट होती है भीमगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से। ठीक है, ये कहाँ पर है, ये बेसिकली बेलागावी डिस्ट्रिक्ट आपको कर्नाटका में देखने को मिलेगा, वहाँ पर ये स्थित देखने को मिलेगा, वहाँ से ये नदी निकल कर आती है और बह कर बेसिकली अरेबियन सी में गिर जाती है। ठीक है, यहाँ से नदी निकल कर आई और इस प्रकार से आप समझ सकते हो इधर आकर गोवा से गुजरते हुए अरेबियन सी में गिर जाती है। ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलो आगे आते हैं, तो आपसे सवाल यहाँ पर बन सकता है इसको लेकर भी। अगले आर्टिकल में, अगले आर्टिकल में बात की गई है national commission for schedule tribes के बारे में। तो basically national commission for schedule tribe है क्या, हम इसको थोड़ा सा समझेंगे। ये रिसेंटली न्यूज़ में आया है। अच्छा, न्यूज़ में क्यों आया है? न्यूज़ में इसलिए आया है क्योंकि national commission for schedule tribe ने हाल ही में ये बोला कि जो अभी हम जंगल को बचाने के लिए रूल्स एंड रेगुलेशन लेकर आए हैं ना साल 2022 के अंदर, ये कहीं ना कहीं जंगल में रहने वाले लोगों के राइट्स को वॉयलेट करेगा। इस प्रकार से यहाँ पर ये जो शेड्यूल ट्राइब वाली बॉडी है ये लगातार न्यूज़ में आ गई है। ये यहाँ पर एक बात छेड़ चुकी है, ये पिछले कई बार न्यूज़ में आई हुई है national commission for schedule tribes. तो मैं आपको समझाता हूँ इस एनसीएसटी बॉडी के बारे में, क्योंकि काम की चीज़ यही है जो एग्जामिनेशन में पूछी जाएगी। तो समझते हैं, national commission for schedule tribe basically एक ऐसी बॉडी है जिसको बनाया गया था साल 2004 में। ठीक है, संविधान के अंदर कई सारे प्रोविजंस है, तो मतलब ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, क्योंकि संविधान के अंदर इसके बारे में जिक्र किया गया है तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। इस बॉडी को बनाया गया था आर्टिकल 338 को अमेंड करके। आर्टिकल 338 में हमने क्या कर दिया, संशोधन कर दिया, बदलाव कर दिए। और वो जो संशोधन है वो संशोधन करने के बाद में हमने आर्टिकल 338 ए को ऐड कर दिया। आगे ए जो है ना ये हमने लगाकर एक नया जो है पोर्शन इसमें ऐड कर दिया। ठीक है, तो संशोधन ये कौन सा था, एटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट था। एटी नाइन अमेंडमेंट एक्ट के तहत हम लोगों ने इस पर्टिकुलर बॉडी को बनाया, national commission for scheduled tribe.
इससे पहले भी हमारे पास में एक बॉडी हुआ करती थी जिसका नाम था national commission for scheduled caste and scheduled tribe. लेकिन हमने बाद में इस अमेंडमेंट के बाद में इस बॉडी को बनाया, इस बॉडी के दो हिस्से कर दिए गए, यानी कि शेड्यूल्ड कास्ट के लिए अलग बना दिया गया और शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए अलग बना दिया गया। तो बेसिकली अभी हम बात कर रहे हैं national commission for scheduled tribes के बारे में, ठीक है ना, ध्यान रखना। तो बात क्लियर हो गई कि इस बॉडी को 2004 में बनाया गया और एक संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ये। तो national commission for scheduled tribe के अंदर में यहाँ पर आप देखोगे एक चेयरपर्सन होते हैं, एक वाइस चेयरपर्सन होते हैं, जो कि तीन साल तक यहाँ पर सर्व करते हैं। बात क्लियर हो गई। इनका काम क्या है? इनका काम है कि जो भी हमारे देश में शेड्यूल्ड ट्राइब्स रहती हैं ना, उनको संविधान के अंदर जो जो प्रोटेक्शन मिली है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना, उनकी जो भी कंप्लेंट्स है उन कंप्लेंट्स को देखना, उनके पास में जो भी हक हैं, जो भी राइट्स हैं, उनके राइट्स की प्रोटेक्शन करना, है ना, उनके लिए यहाँ पर जो डेवलपमेंट है वो करना, वो सारे काम यहाँ पर national commission for scheduled tribes के पास में देखने को मिल जाते हैं। उनके लिए जो वेलफेयर स्कीम्स वगैरह है, है ना, क्या क्या ज़रूरत है उनको वेलफेयर स्कीम्स की, उसके लिए एक रिपोर्ट तैयार करके प्रेसिडेंट को देना, उन लोग के डेवलपमेंट के लिए, उनके विकास के लिए क्या क्या ज़रूरत है वो रिपोर्ट तैयार करके यहाँ पर सरकार को देना, वो सारा काम national commission for scheduled tribes का होता है। तो मतलब national commission for scheduled tribes किस लिए है? हमारी शेड्यूल्ड ट्राइब्स को प्रोटेक्शन देने के लिए है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल भी हमारा Indian express का, यहाँ पर क्या बात की जा रही है? South Asian black carbon aerosols के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। ठीक है, जो ब्लैक कार्बन एरोजोल्स हैं ये बेसिकली अभी के समय पर तिब्बतन प्लेट्यू के अंदर, तिब्बत के अंदर जो ज़्यादातर ग्लेशियर्स हैं, ज़्यादातर आपको बर्फीले पहाड़ देखने को मिलेंगे, वहाँ पर ये ब्लैक कार्बन जमा, और इस जमने की वजह से उसने बहुत सारा लॉस कर दिया, बहुत सारे बर्फ़ को पिघला दिया है, बहुत सारे पहाड़ पिघल चुके हैं, बर्फीले पहाड़, ऐसा यहाँ पर बोला गया। तो इस वजह से South Asian black carbon aerosol लगातार न्यूज़ में है। तो यहाँ पर हम समझेंगे आखिरकार यह ब्लैक कार्बन एरोसोल क्या होता है। तो न्यूज़ क्या है ये तो मैंने यहाँ पर आपको समझा दिया है। रिसेंटली एक स्टडी होती है, उस स्टडी के माध्यम से ये पता चलता है कि काफ़ी सारे जो ग्लेशियर्स है तिब्बतन प्लेट्यू के अंदर वो खत्म होते जा रहे हैं इस ब्लैक कार्बन एरोसोल्स के माध्यम से। तो ब्लैक कार्बन एरोसोल्स क्या होते हैं? ब्लैक कार्बन जो काला कार्बन है ना, ये कैसे निकलता है? जैसे मान लो हमने कोई फॉसिल फ्यूल जलाया, कोयला जलाया, वो पूरा नहीं जला, कोई भी सामान पूरा नहीं जलता, थोड़ा बहुत बचता है, तो उसमें से यहाँ पर क्या होता है, यह ब्लैक कार्बन निकल कर आता है। और जो साउथ एशियन रीजन आपको जो देखने को मिल रहा है, बिल्कुल तिब्बतन प्लेट्यू के बराबर में, यहाँ पर सबसे ज़्यादा ब्लैक कार्बन एमिशन होता है पूरे दुनिया भर में। ठीक है, तो साउथ एशियन रीजन के अंदर भी, साउथ एशियन रीजन के अंदर सबसे ज़्यादा ब्लैक कार्बन का एमिशन होता है। सबसे ज़्यादा ब्लैक कार्बन दुनिया में यहीं से साउथ एशियन रीजन से निकल कर आता है, जहाँ पर इंडिया वगैरह भी आपको देखने को मिलेगा। बहुत सारी स्टडीज़ ने यह बताया कि जो ये साउथ एशिया है ये काफ़ी सारा ब्लैक कार्बन जो है बनाता है, मतलब यहाँ से निकलता है और वो निकल कर ब्लैक कार्बन हिमालयाज तक जा रहा है, तिब्बतन प्लेट्यू तक जा रहा है, वहाँ पे जो बर्फीले पहाड़ हैं वहाँ पर जा रहा है और फिर उन पर वो चिपक जाता है, चिपकने के बाद में उनको पिघला देता है। अब आप कहोगे ऐसे कैसे पिघला देता है, तो यहाँ पर आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ। ब्लैक कार्बन को हम लोग बेसिकली सूत भी बोलते हैं। ठीक है, एक सॉलिड पार्टिकल होता है, छोटा सा आपको यहाँ पे पार्टिकल देखने को मिलेगा काला कलर का। ठीक है, होता क्या है कि आपने कोई भी सामान जलाया तो उससे यहाँ पर मतलब उस वो पूरा नहीं जला, उसमें से यहाँ पर छोटे छोटे यहाँ पर वो ब्लैक कार्बन निकल जाते हैं।
और फिर वो उड़कर इधर उधर पहुँचते रहते हैं। इनके अंदर क्षमता ये होती है कि ये बहुत ज़्यादा गर्मी को एब्जॉर्ब करते हैं, यानी सूर्य की गर्मी को सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब करने की ताकत इनके अंदर होती है। तो ये क्या होता है, जब ये उड़कर किस पे, हमारे बर्फ़ के ऊपर, ग्लेशियर्स के ऊपर चिपक गए, बर्फीले पहाड़ के ऊपर रुक गए, तो इससे क्या होता है, सन की गर्मी एब्जॉर्ब कर रहे हैं, गर्मी को बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहे हैं। अब जब गर्मी को एब्जॉर्ब करते हैं तो ये पूरे पहाड़ को भी गर्म कर देंगे, अगर गर्म कर देंगे तो इससे जो बर्फीला पहाड़ है वो पिघलने लगता है। ठीक है, इंडिया और चाइना सबसे बड़े एमिटर हैं ब्लैक कार्बन के, जैसे मैंने बोला है पूरा साउथ एशिया के अंदर सबसे ज़्यादा ब्लैक कार्बन एमिट होता है, ये आपको पता भी होना चाहिए। ठीक है, तो I hope आपको यहाँ पर ये बात ब्लैक कार्बन के रिगार्डिंग पता चल चुकी होगी। आगे आते हैं, फिर उसके बाद एक चीज़ और बताई जा रही है कि साल 2007 से लेकर साल 2016 के बीच में आप देखोगे ना, ब्लैक कार्बन की वजह से कई सारे ग्लेशियर्स के अंदर बहुत बड़ा लॉस हुआ है, कई सारे ग्लेशियर्स पूरी तरह से पिघल चुके हैं, ये बात यहाँ पर बताई जा रही है। ठीक है, 22 परसेंट हिमालयाज के अंदर लॉस देखने को मिला, 11 परसेंट आपको तिब्बतन प्लेट्यू के अंदर ग्लेशियर्स का लॉस देखने को मिला है। अगला एक और छोटा न्यूज़ आर्टिकल है, इसको यहाँ पे हम कवर करेंगे। आज का लास्ट आर्टिकल है, काफ़ी सारे आर्टिकल हो गए हैं आज वैसे। तो यहाँ पर बात की जा रही है डाई बैक डिजीज़ के बारे में। डाई बैक जो डिजीज़ है ना, ये पेड़ों के अंदर इस प्रकार से आप देख पाओगे ये बीमारी फैल जाती है। इसको, इसमें क्या होता है, लकड़ी को सड़ा देती है बीमारी, साथ ही साथ में जो पत्ते होते हैं उनको सुखा देती है। तो ये रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिली है। तो जो डाई बैक डिजीज़ है ना, ये अभी यहाँ पर तेलंगाना के अंदर जो नीम के पेड़ हैं उनको बुरी तरह से हिट करी है। इस प्रकार से यहाँ पर पेड़ को गला देती है, पत्तियों को सुखा देती है ये बीमारी। तो इस वजह से यहाँ पर डाई बैक डिजीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। जो डाई बैक डिजीज़ है ये सबसे पहली बार रिपोर्ट करी गई थी हमारे देश में नाइनटीन नाइन्टीज़ में, देहरादून के पास में आप कह सकते हो, उत्तराखंड में ये पहली बार मतलब रिपोर्ट करी गई थी, इसके बारे में जानकारी आई थी। लेकिन सबसे पहली बार नोटिस करी गई प्रॉपरली पता चलता है तेलंगाना के अंदर साल 2019 में। जो डाईबैक डिजीज़ है किसकी वजह से होती है? एक फंगस की वजह से। फंगस होता है ना, जो फंगस पड़ जाता है, फफूंद पड़ जाता है, जिसका नाम है फोमोप्सिस अजारी, सॉरी फोमोप्सिस अजार आज़ादी रैक्टाई, ये इसका यहाँ पर नाम है। इस फंगस की वजह से यहाँ पर बीमारी फैलती है। तो ये जो डाईबैक डिजीज़ है ना, ये क्या करती है, पत्तों को सुखा देती है, मैंने आपको बताया, पेड़ को सड़ा देती है, है ना, पेड़ की जो उम्र है वो पूरी तरह से घटा देती है, पेड़ का जो फल बनाने की ताकत होती है वो सब खत्म हो जाता है, फ्रूट प्रोडक्शन यहाँ पर खत्म हो जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये पूरी तरह से अफेक्ट करती है die back disease. Die back disease मैंने आपको बताया एक फंगल डिजीज़ है, लेकिन यहाँ पर नीम ट्रीज़ को भी बुरी तरह से अफेक्ट कर देती है। कई बार यहाँ पर ये बीमारी तो किसी पेड़ को लग जाती है, इसके साथ साथ यहाँ पर उसमें कीड़े भी लग जाते हैं, तो वो पेड़ और जल्दी खत्म हो जाता है। तो वो हालात भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो ये डिजीज़ जो है ना सबसे ज़्यादा नीम के पेड़ को परेशान करती है, यहाँ पर आपने ध्यान में रखना है। तेलंगाना के अंदर अभी नीम के पेड़ के अंदर ही यहाँ पर बीमारी जो है वो पाई गई है। चलो आगे आते हैं। तो ये था आज का हमारा ओरल डिस्कशन। अब आप सभी लोग रेडी हो जाना अपने टेस्ट के लिए। ठीक है, अभी जो भी हमने डिस्कशन किया है उसका यहाँ पर टेस्ट होने वाला है। इस पूरी टेस्ट सीरीज को आपको अटेम्प्ट करना है। प्रीलिम्स रैपिड फायर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो जो भी आपने डिस्कशन अभी सुना है उन सब के क्वेश्चंस मैं आपको रीड कर करके पढ़ाऊंगा, आप उनके आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में देते हुए चलना। फिर एट the last यहाँ पे अपना स्कोर लिखना कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं।
तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो बात करता है वर्ल्ड ब्रेल डे के बारे में। तो वर्ल्ड ब्रेल डे है, इसको हम हर साल ऑब्जर्व करते हैं कौन सी तारीख में? चार जनवरी, तेरह जनवरी, पंद्रह जनवरी या बीस जनवरी? जल्दी से आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दो। सारे आंसर्स मैं एक साथ बाद में बताऊंगा, ठीक है ना। फिलहाल अभी यहाँ पर आपने दूसरा क्वेश्चन देखना है। अभी हमने कलसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ा था, याद होगा। तो जो कलसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट है ना, ये कौन सी नदी के ऊपर बनाया जा रहा है ये आपको बताना है। महादई नदी, कावेरी नदी, पेरियार या फिर ऑप्शन नंबर डी यमुना। फटाफट यहाँ पर इसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दो क्या है। ऐसे ही सवाल पूछा जाएगा डायरेक्टली। आपने देखा होगा तपोवन प्रोजेक्ट वाला डायरेक्टली यूपीएससी ने पूछ लिया था कि कहां पर बनाया जा रहा है। ऐसे सवाल डायरेक्टली पूछे जाते हैं, ठीक है। तो कलसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट कौन सी नदी के ऊपर है, जरा फटाफट यहाँ पर इसका आंसर दो। चलो अगले क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर थोड़ा फोकस करना, ये थोड़ा सा यहाँ पे आपको कंफ्यूज कर सकता है। अभी हमने थोड़ी देर पहले national commission for scheduled tribes के बारे में पढ़ा था। तो national commission for scheduled tribes के रेफरेंस में आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला कि इस बॉडी को एस्टेब्लिश किया गया था 1994 में, दूसरा ये एक स्टैचुरी बॉडी है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है, क्या वाकई में एक स्टैचुरी बॉडी है ये, क्या इसे 1994 में एस्टेब्लिश किया गया था? इसका आंसर क्या होना चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन बताओ। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है या फिर ऑप्शन डी दोनों गलत हैं। चलो आगे आते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अभी हमने थोड़ी देर पहले ब्लैक कार्बन के बारे में चर्चा की है, थोड़ी देर पहले मैंने पढ़ाया है, है ना। तो ब्लैक कार्बन एरोसोल्स के रेफरेंस में अगेन आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, जो ब्लैक कार्बन एरोसोल्स होते हैं इनको ये बेसिकली बनते हैं incomplete combustion of fossil fuel से। जो फॉसिल फ्यूल जलाते हैं हम लोग, हमने कोयला वगैरह जलाया, ये आधा जला और उसी से यहाँ पर ये ब्लैक कार्बन बनता है। इसके अंदर ताकत होती है कि बहुत ज़्यादा लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, सनलाइट को एब्जॉर्ब करने की ताकत इनमें ज़्यादातर होती है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो साउथ एशियन रीजन है यहीं पर सबसे ज़्यादा ब्लैक कार्बन का एमिशन होता है पूरे दुनिया भर में। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। ज़रा अटेम्प्ट करो इसके आंसर को। सारे के सारे आंसर्स मैं आपको एक साथ बताऊंगा इकट्ठे। अगला क्वेश्चन, डाईबैक डिजीज के बारे में अभी हमने थोड़ी देर पहले डाईबैक डिजीज के बारे में पढ़ा था। तो डाईबैक डिजीज के रेफरेंस में अगेन आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट, जो डाईबैक डिजीज है ये सबसे पहली बार हमारे देश में पाया गया था नाइनटीन नाइंटीज़ में देहरादून के पास में उत्तराखंड में। दूसरा स्टेटमेंट, डाईबैक डिजीज होता है एक फंगाई की वजह से, एक फंगस की वजह से जिसका नाम है फोमोप्सिस एजाडी रैक्टाई। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option C two only, option C दोनों सही है या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। ज़रा इसका आंसर भी नीचे कमेंट सेक्शन में दे दो।
अगला क्वेश्चन, सबसे पहला ही आर्टिकल हमने डिस्कस किया था APPU के बारे में, एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन के बारे में। तो इसके रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स अगेन दिए गए हैं। पहला statement, Asian Pacific postal union, ध्यान से सुनना, ये एक स्पेशलाइज एजेंसी यूनाइटेड नेशन की नहीं है, not a specialise agency. दूसरा यहाँ पर ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, 32 मेंबर कंट्रीज का, यानी 32 मेंबर कंट्रीज है इसके अंदर में। क्या ये सही है? बताओ यहाँ पर इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा सही है। जो 32 मेंबर्स हैं वो एशियन पैसिफिक रीजन से आने वाले हैं। तो इन दोनों स्टेटमेंट को लेकर यहाँ पे बताना है कौन सा सही है। Option A one only, option C two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आओ फटाफट यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन, अफ्रीकन एनिमल टाइपेनोसोमोसिस के रेफरेंस में, अभी जो बीमारी हमने पढ़ी थी ना, इसके रेफरेंस में दो स्टेटमेंट्स फिर से आपको दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ये बीमारी होती है एक पैरासिटिक प्रोटोजोआ ट्राइपेनोसोम्स की वजह से। दूसरा, यहाँ पर ये बीमारी फैलती है मंकी के काटने से। बताओ यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। ठीक है, आगे आते हैं। अभी हमने थोड़ी देर पहले रानी वेलु नचियार जी के बारे में पढ़ा था, ठीक है, तो अब यहाँ पर इनके रेफरेंस में आपने क्वेश्चन एक सॉल्व करना है। Who was Rani Velu Nachiyar, ये कौन थी? ऑप्शन ए हिंदी फिल्म आर्टिस्ट थी, ऑप्शन नंबर बी फॉर्मर जज ऑफ मद्रास हाई कोर्ट थी, ऑप्शन सी इसरो साइंटिस्ट, या फिर इनमें से कोई नहीं। ज़रा फटाफट यहाँ पर इसका आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, वैसे आंसर इसका दिख ही गया होगा। अगला क्वेश्चन, अभी मैंने हीट डोम के बारे में आपको पढ़ाया था, याद होगा। हीट डोम के रेफरेंस में अगेन यहाँ पर आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। हीट डोम के रेफरेंस में अगेन दो स्टेटमेंट्स दिए गए। पहला स्टेटमेंट, हीट डोम कब बनता है? हीट डोम तब बनता है जब जो लो प्रेशर होता है ना, लो प्रेशर क्या करता है, गर्म हवा को वहां पर फंसा लेता है। लो प्रेशर क्या करता है, गर्म हवा को फंसा देता है उस रीजन के अंदर में। क्या ऐसा है? दूसरा ऑप्शन बोलता है कि हीट डोम का जो फॉर्मेशन होता है ना, ये बेसिकली जेट स्ट्रीम के बिहेवियर पर डिपेंड करता है। जेट स्ट्रीम का जैसा बिहेवियर होगा उसके ऊपर हीट डोम काम करेगा। जेट स्ट्रीम जैसी जैसी चलेगी उसके बेसिस पर हीट डोम वहाँ पे बनेगा। दोनों स्टेटमेंट से कौन सा स्टेटमेंट सही है फटाफट बताओ। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। चलो आते हैं समाप्त। अब फटाफट यहाँ पर आंसर्स को देखना स्टार्ट करते हैं। यहीं से लास्ट वाले क्वेश्चन से ही आंसर को देखेंगे। हीट डोम के बारे में अभी मैंने आपको पढ़ाया था, और इसमें से बताओ कौन सा आंसर सही हो सकता है, स्टेटमेंट वन या स्टेटमेंट टू। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि लो प्रेशर जो है ना, ये हमारी गर्म हवा को यहाँ पे फंसा लेता है। ऐसा था क्या? ये ऐसा तो नहीं बोला था, मैंने बोला था हाई प्रेशर, क्योंकि जो जेट स्ट्रीम्स ऊपर बहती है ना, वो जेट स्ट्रीम्स बेसिकली ठंडी हवा है, और वो क्या करती हैं, गर्म हवा को यहाँ पे ट्रैप कर लेती है, फंसा लेती हैं। तो क्या होता है, हाई प्रेशर यहाँ पर गर्म हवा को ट्रैप करता है। इस वजह से जो पहला स्टेटमेंट है वो बेसिकली गलत है। दूसरा स्टेटमेंट सही है क्योंकि जेट स्ट्रीम के बिहेवियर के ऊपर, क्योंकि जेट स्ट्रीम जो वेव्स है ना, ये जब बड़ी हो जाती हैं, धीरे चलने लगती हैं, तभी यहाँ पर हीट डोम बनता है। तो इस वजह से यहाँ पर इसके बिहेवियर के ऊपर हीट डोम का फॉर्मेशन होता है, ये सही है। ऑप्शन नंबर टू आपका सही उत्तर देखने को मिल जाएगा।
ठीक है, आगे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, रानी वेलु नचियार कौन थी? हिंदी फ़िल्म आर्टिस्ट थी, फॉर्मर जज of Madras high court, ISRO scientist या नन ऑफ़ the above. ऐसा तो कुछ भी नहीं पढ़ा है तो इसका आंसर आपको नन ऑफ़ the above देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी हमने ऐसा कुछ भी नहीं पढ़ा है इनके बारे में, ठीक है ना। क्योंकि रिसेंटली यहाँ पर आप देख पाओगे इनको हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी है उस पर यहाँ पर एक जानकारी दी थी। बाकी यहाँ पर एक बीमारी है अफ्रीकन एनिमल के बारे में मैंने आपको बताया था, अफ्रीकन एनिमल जो बीमारी है ये किस चक्कर में होती है। ऑप्शन नंबर ए, एक पैरासिटिक प्रोटोजोआ ट्राइपेनोसोम्स की वजह से होती है, या फिर दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि ये बंदर के काटने से होती है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। इसमें केवल और केवल पहला स्टेटमेंट सही है, क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया था ये बंदर के काटने की वजह से नहीं होती है, ये एक फ्ली की, की काटने की वजह से होती है, है ना। मैंने एक फ्लाई की वजह से, जो सेट से फ्लाई है उसके काटने की वजह से होती है, ये अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था। इस वजह से यहाँ पर ये जो दूसरा स्टेटमेंट है वो हो जाएगा रॉन्ग। बताते रहना आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन के रेफरेंस में कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, ये एक स्पेशलाइज एजेंसी यूनाइटेड नेशन की नहीं है। दूसरा स्टेटमेंट, ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है बत्तीस मेंबर्स का। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। इसमें केवल और केवल सेकंड सही है, पहला गलत है। पहला इसलिए गलत है क्योंकि ये यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज एजेंसी है और ये बात मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दी थी। ठीक है, आगे आते हैं। फिर उसके बाद में डाई बैक डिजीज के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा गया। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो डाई बैक डिजीज है ये सबसे पहली बार हमारे देश में देहरादून में पाया गया था, उत्तराखंड के पास में, सही बात है। दूसरा स्टेटमेंट, जो डाई बैक डिजीज है ये एक फंजाई की वजह से, एक फफूंद की वजह से होता है जिसका नाम है फोमोप्सिस एजाडिरेक्टाई। हाँ बिल्कुल ये भी सही है, तो दोनों के दोनों यहाँ पर स्टेटमेंट सही हो जाएँगे। किस किसने यहाँ पर सही किया है, आगे आते हैं। फिर उसके बाद में ब्लैक कार्बन के बारे में आपसे सवाल पूछा गया था। पहला स्टेटमेंट दिया गया था कि ब्लैक कार्बन प्रोड्यूस किया जा, प्रोड्यूस होता है, बनता है जब कोई फॉसिल फ्यूल आधा जलता है उसकी वजह से, और ये बहुत सारी लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है। बिल्कुल सही बात है, हमने पढ़ा था अभी। फिर दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि ब्लैक कार्बन सबसे ज़्यादा जो प्रोड्यूस होता है, सबसे ज़्यादा जो एमिट होता है, ये कहाँ से होता है, साउथ एशियन रीजन से होता है। ठीक है, तो ये भी सही है। तो इस वजह से ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा both one and two correct हो जाएगा। आगे आते हैं। फिर national commission for scheduled tribes को लेकर सवाल पूछा गया था। इस बॉडी को 1994 में बनाया गया है और एक स्टैचुरी बॉडी है। दोनों में से कौन सा सही है? दोनों के दोनों गलत हैं, क्योंकि ये एक बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, मैंने आपको बताया है, और इसको 1994 में नहीं 2004 में बनाया गया है। इस वजह से दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स आपको रॉन्ग देखने को मिल जाएँगे। ठीक है, आगे आते हैं। फिर कालसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट कौन सी नदी के ऊपर है? तो ध्यान रखना महादई नदी के ऊपर है। यह भी हमने थोड़ी देर पहले ही पूरा का पूरा जो डिस्प्यूट है वो कवर किया है। देन अगला क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था वर्ल्ड ब्रेल डे के बारे में। तो वर्ल्ड ब्रेल डे ऑब्जर्व किया जाता है हर साल चार जनवरी को, इस वजह से यहाँ पर ये आंसर आपका देखने को मिल जाएगा, चार जनवरी is the correct answer. तो ये था हमारा प्रीलिम्स रैपिड फायर का पूरा का पूरा क्वेश्चन सीरीज। मज़ा आ गया? मज़ा आया तो नीचे कमेंट सेक्शन बता देना। बाकी आप लोग बताना कैसी तैयारी हुई आज की। तो आपने यहाँ पर करंट अफेयर भी पढ़ा, अपनी टेस्ट प्रैक्टिस भी कर ली है, क्वेश्चन भी लगा लिए हैं, तो इससे और ज़्यादा।